नमस्कार साथियों, अगर आप लोग मुझसे पहले से जुड़े हुए हैं तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि अभी तक हम लोग सिविल सर्विस से जुड़ी कई क्लासें ले चुके हैं। बस मैं इतना ही कह सकता हूँ कि अगर सिविल सर्विस यानी कि UPSC से जुड़ा कोई भी सवाल आपके दिमाग में है, आपका कोई भी डाउट है, अगर आप इन क्लासों को देख लेते हैं तो मुझे लगता है कि आपके हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। और इसके लिए आप देखिए, एक हम लोगों ने प्लेलिस्ट सूची ही बना दी है सेपरेट, जिसका नाम है सिविल सेवा परीक्षा। इसमें आप देखेंगे कि जो सिविल सेवा के बारे में जो भी है, पैटर्न हो या उसका पाठ्यक्रम हो या उसके आप देखिए किस तरह से उसका सिलेबस है, चाहे प्रीलिम्स की बात कर लीजिए, मुख्य परीक्षा की बात कर लीजिए, ऑप्शनल की बात कर लीजिएगा। फिर ये आपने देखा होंगे कि 2011 से लेकर 2011 से लेकर 2019 तक कि जो प्रीलिम्स का पहला पेपर है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट कहते हैं, GS पेपर फर्स्ट कहते हैं। और आप सभी लोगों को ये भी मालूम होगा कि दूसरा देखिए जो पेपर होता है जिसे आप लोग सी सेट कहते हैं, उसमें केवल आपको पासिंग नंबर चाहिए होते हैं, पास होना होता है। और मुझे लगता है कि आप लोग अगर थोड़ा बहुत पढ़ते हैं तो आराम से उसे पास भी कर लेते हैं। लेकिन जो मुख्य परीक्षा में पहुंचने के लिए जो मेरिट लिस्ट बनती है वो आपकी पहले पेपर के आधार पर ही बनती है, समझ रहे हैं? तो इन्हें अभी तक 2011 से लेकर 2019 के जो भी प्रीलिम्स के पहला पेपर है, इसे हम लोग इन पर विस्तार से बात कर चुके हैं। और आज की इस क्लास में हम लोग क्या करेंगे कि जो UPSC यानी कि सिविल सर्विस प्रीलिम्स 2020 का पहला पेपर हम लोग, जिसका नाम है सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र फर्स्ट, इस पर भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे। और आप सभी जानते हैं कि इसमें आप लोगों को दो घंटे का समय मिलता है, लेकिन यहाँ हम लोग जब बात करेंगे तो दो घंटे से अधिक का समय लगेगा, क्योंकि यहाँ हम लोगों को केवल क्वेश्चंस पढ़ के उनका गोला नहीं भर देना है, आंसर नहीं दे देना है, हमें यहाँ उसका बैकग्राउंड भी देखना है, समझ रहे हैं आप लोग, उसके बारे में व्याख्या भी करनी है उस क्वेश्चंस की। और आप देखेंगे तो इसमें थोड़ा टाइम भी लग सकता है और लगना भी चाहिए मुझे लगता है। आप सभी को मालूम होगा कि परीक्षण पुस्तिका अनुक्रम चार भागों में रहती है, ए बी सी डी के रूप में। लेकिन आप देखेंगे कि इसमें इन चारों में क्वेश्चंस आपको सेम देखने को मिलेंगे, बस उनका क्रम बदल जाएगा, समझ रहे हैं आप लोग। कोई हो सकता है कि आपके क्वेश्चंस पेपर में पहले नंबर पर वो क्वेश्चन है, आपके पड़ोसी के में वो बीसवें नंबर पर हो, या आप देखिए कि पचासवें नंबर पर हो, तो इस तरह का फर्क देखने को मिल जाएगा। लेकिन क्वेश्चंस सभी पेपरों में सेम रहते हैं आपके चारों सेटों में, ठीक है। और आप सभी को मालूम होगा कि सौ क्वेश्चंस रहते हैं।
200 नंबर का रहता है, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन आपका दो नंबर का रहता है। और इसमें एक बात और याद रखिए, माइनस मार्किंग भी है, तो तुक्का भी लगाना है तो बड़े ध्यान लगा कर ध्यान से रखिएगा, एक तिहाई अंक काटे जाएंगे, समझ रहे हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। क्या करना है, विचार करना है। इसमें आपको चार चार कथन दिए गए हैं, इन्हें आप लोगों को पढ़ना है। उसके बाद आप लोगों को बताना है कि इन कथनों में से कौन सा कथन सही है। और मैं बार बार कहता हूँ आप लोगों से कि इस इस पॉइंट को, इस लाइन को बड़े ध्यानपूर्वक पढ़ा करिएगा, ठीक है, क्योंकि इस लाइन की वजह से आते हुए आंसर भी हम लोग कई बार गलत कर बैठते हैं। अब आप ही देख लीजिए, यहाँ लिखा होता कि सही नहीं है, तो आप देखते कि इसका आंसर तुरंत बदल जाता, ठीक है। तो इसमें पहला कथन कह रहा है कि आधार मेटा डेटा को तीन महीने से अधिक संग्रहित नहीं रखा जा सकता। दूसरा कह रहा है राज्य निजी निगमों से आधार डेटा को साझा करने के लिए कोई अनुबंध नहीं कर सकता। और तीसरा कह रहा है आधार बीमा उत्पादों उत्पादों को प्राप्त करने के लिए अनिवार्य है। और चार कह रहा है आधार भारत की संचित निधि से हित लाभ प्राप्त करने के लिए अनिवार्य है। इन चार ऑप्शन में से आपको सही ऑप्शन चुनना है। चार कथनों में से आपको क्या करना है, सही कथन चुनना है। तो इसमें आप देखेंगे पहला बिल्कुल गलत है, दूसरा सही है, और एक आप देखेंगे तीसरा गलत है, और इसमें चार कथन बिल्कुल सही है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि पहला और तीसरा गलत क्यों है, तो आपको बता दूं कि देखिए सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में एक बात कही हुई थी कि जो आधार अधिनियम की धारा दो है, दो डी, इसके अनुसार आधार डेट मेटा डेटा को छः महीने से अधिक समय तक संग्रहित नहीं किया जा सकता है। इसलिए आप देखें पहला कथन गलत है। अब आप कहेंगे कि तीसरा गलत क्यों है, क्योंकि आपको बता दूं कि तीसरा बीमा पॉलिसी खरीदने के लिए आधार अनिवार्य नहीं है, अनिवार्य नहीं है, और इसलिए आप देखेंगे तीसरा कथन आपका बिल्कुल सही है। क्या है, बिल्कुल गलत है। यहाँ कह रहा है कि अनिवार्य है, और आप सभी जानते हैं कि बीमा, जो भी बीमा पॉलिसी खरीदने के लिए आपको आधार की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर स्वेच्छा से आप दे सकते हैं, देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। और सितंबर 2018 में एक सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था, उसमें ये बात कही थी उसने, ठीक है। और आजकल आप देख रहे हैं कि आधार कार्ड काफ़ी चर्चा में रहता है। और आप देखिए जब से नई सरकार आई हुई है 2014 के बाद से, तब से आधार पर विशेष तौर पर ध्यान भी दिया गया है। और मुझे लगता है कई लोगों का आप देखते हैं आधार कार्ड बन भी चुका होगा। तो इसमें आप देखेंगे कि आपका दूसरा और चौथा कथन बिल्कुल सही था, यानी कि बी ऑप्शन आपका क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा इसमें।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दूसरा, क्या कह रहा है ये? इनका कहना है कि राज्यसभा की लोकसभा के समान शक्तियां किस क्षेत्र में है, यानी कि राज्यसभा की लोकसभा के समान शक्तियां किस क्षेत्र में है। आप सभी जानते हैं कि संसद के तीन भाग होते हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। आप सभी जानते हैं कि लोकसभा का डायरेक्ट चुनाव होता है जनता द्वारा। आप लोग अगर 18 साल के हो चुके होंगे तो आप भी लोकसभा सदस्य को चुनते होंगे। लेकिन जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनका चुनाव होता है विधायकों के द्वारा। और फिर आप राष्ट्रपति की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि राष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा हो, लोकसभा हो, विधानसभा हो, इनके जो निर्वाचित सदस्य हैं वही भाग लेते हैं, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। ठीक है, तो उसी राज्यसभा की बात हो रही है। ए कह रहा है नई अखिल भारतीय सेवाएं गठित करने के विषय में, बी कह रहा है संविधान में संशोधन करने के विषय में, सी कह रहा है सरकार को हटाने के विषय में, और डी कह रहा है कटौती प्रस्ताव प्रस्तुत करने के विषय में। तो इसमें बताइए क्या करोगे, कुछ बता सकते हो? तो इसमें आप लोग देखोगे संविधान में संशोधन करने के विषय में बिल्कुल सही बात है कि राज्यसभा के पास लोकसभा जैसी ही शक्तियां हैं। ठीक है, राज्यसभा के पास लोकसभा जैसी ही शक्तियां हैं। अगर राज्यसभा की बात करें तो अभी आप देखेंगे करंट में इसमें 245 सदस्य हैं। ठीक है, जिसमें से 233 तो आपके चुनाव द्वारा चुने जाते हैं, 12 को नॉमिनेट यानी कि नमोनीत किया जाता है। और इसमें आप देखते हैं कि नॉमिनेट आपके राष्ट्रपति साहब करते हैं। और राज्यसभा की अगर हम लोग स्थापना की बात करें तो 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा की स्थापना हुई थी। ठीक है, और वहीं अगर हम लोकसभा की बात करें तो इसमें अभी आप देखेंगे 543 सदस्य हैं। और इसमें आप लोग 543 अब सभी देखेंगे, ये सभी आपके लोकसभा सदस्य जितने भी हैं ये सभी जनता के द्वारा डायरेक्ट चुने जाते हैं। और अगर हम लोग लोकसभा की बात करें तो 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में इसकी स्थापना हुई थी, तो उसी की बात कर रहा हूँ। चलिए इसमें क्या लगाओगे, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने तीसरा, संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना के अंतर्गत निधियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी कि आप देख रहे हैं कि नीचे आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और आपको इनमें से सही बताना है, कैसे बताओगे? तो इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है एमपी लैंड से यानी कि आपकी जो स्थानीय क्षेत्र विकास योजना है, निधियां टिकाऊ परिसंपत्ति जैसे स्वास्थ्य, शिक्षा आदि की भौतिक आधारभूत संरचनाओं के निर्माण में ही प्रयुक्त हो सकती है। दूसरा कथन कह रहा है कि प्रत्येक सांसद की निधि का एक निश्चित अंश अनुसूचित जाति या जनजाति जनसंख्या के लाभार्थ प्रयुक्त होना आवश्यक है।
और तीसरा कह रहा है कि एमपी लैंड्स निधियां वार्षिक आधार पर स्वीकृत की जाती हैं और अप्रयुक्त निधि को अगले वर्ष के लिए अग्रनीत नहीं किया जा सकता है। और चार कथन इसमें कह रहा है कि आपका कार्यान्वित हो रहे सभी कार्यों में से कम से कम दस परसेंट कार्यों का जिला प्राधिकारी द्वारा प्रतिवर्ष निरीक्षण अनिवार्य है। और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है इसमें। तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपका एक तो पहला कथन आपको बिल्कुल सही लगेगा, लगेगा क्या है, और एक आप देखेंगे दूसरा कथन भी बिल्कुल आपका सही है, और एक आप देखेंगे तीसरा आपका गलत है, और चार आपका सही है। एक दो चार कथन आपका क्या है, बिल्कुल सही है। तीस की अगर बात करें तो देखिए फंड को आगे बढ़ाया जा सकता है, अनिवार्य रूप से नहीं है कि उसे बढ़ाया जाए। भारत सरकार द्वारा जिला प्राधिकरण को जारी की गई निधियां व्यक्तिगत नहीं होती है। जिले में बची राशि को आगामी वर्षों के उपयोग के लिए बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा एक वर्ष में भारत सरकार द्वारा जारी नहीं की गई धनराशि के बाद वर्षों में जारी करने के लिए आगे बढ़ाया जाएगा। ठीक है, बढ़ाया जा सकता है बिल्कुल। इसमें क्या लिखा हुआ है, नहीं किया जा सकता है, तो इसलिए आपका गलत है। इसमें क्या लगाओगे, एक दो और चार, यानी कि आपका डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा, बिल्कुल सही रहेगा। आप जो लोकसभा राज्यसभा सदस्य हों या फिर आपके विधानसभा सदस्य होते हैं, विधान परिषद सदस्य होते हैं, ये आपके क्षेत्र के विकास कार्यों के लिए, विकास करने के लिए चुने जाते हैं, बनाए जाते हैं, समझ रहे हैं? तो उन्हीं के बारे में बात की जा रही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चार। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित मूल अधिकारों के किस संवर्ग में अस्पष्टता के रूप में किए गए विभेदन के विरुद्ध संरक्षण समाविष्ट है। और एक बात आप लोगों से कई बार बोल चुका हूँ कि जो आपके मौलिक अधिकार हैं, संविधान के भाग तीन में आप लोग मौलिक अधिकार के बारे में पढ़ते हैं, और मुझे लगता है कि आप लोग मौलिक कर्तव्यों को भी पढ़ते होंगे संविधान के भाग चार का में, और आप लोग नीति निर्देशक तत्वों के बारे में भी पढ़ते होंगे संविधान के भाग चार में। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास याद रखिएगा, क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल पूछे जाते हैं। देखिए सामने ही आपके एक क्वेश्चन मिल गया, तो इसमें ए कह रहा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, बी कह रहा है स्वतंत्रता का अधिकार, सी कह रहा है संवैधानिक उपचार का अधिकार, और डी कह रहा है समता का अधिकार। तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि समता का अधिकार, आर्टिकल सत्रह आप लोग पढ़ोगे तो आप लोगों को जरूर मालूम चल जाएगा। तो इसमें क्या लगाओगे, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पांच, क्या कह रहा है, भारत में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण किससे से प्रादेशित है? संविधान के उद्देशिका, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों द्वारा, सातवीं अनुसूची द्वारा, परंपरागत व्यवहार द्वारा। तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने अगर राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत तत्व पढ़े हैं तो आप लोगों ने जरूर इसे पढ़ा होगा। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, क्या कह रहा है? वित्त मंत्री संसद में बजट प्रस्तुत करते हुए उसके साथ अन्य प्रलेख भी प्रस्तुत करते हैं जिसमें बेहद आर्थिक रूपरेखा विवरण भी सम्मिलित रहता है और यह पूर्वोत्तर प्रलेख निम्न आदेशन के कारण प्रस्तुत किया जाता है। ए कह रहा है चिरकालिक संसदीय परंपरा के कारण, बी कह रहा है भारत के संविधान के अनुच्छेद 112 और अनुच्छेद 110 एक के कारण, सी कह रहा है भारत के संविधान के अनुच्छेद 113 के कारण, और डी कहता है कि राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 के कारण, के प्रावधानों के कारण। तो इसमें आप देखेंगे आपका क्या रहेगा, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। आप देखेंगे बजट शब्द की परिभाषा हमारे संविधान में कहीं उल्लेख देखने को नहीं मिलेगा। वित्तीय वार्षिक विवरण आप लोग संविधान के आर्टिकल 112 यानी कि अनुच्छेद 112 में आप लोग देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बजट शब्द का उल्लेख हमारे संविधान में नहीं है, याद रखिएगा। तो इसमें क्या लगाओगे, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने सात, क्या कह रहा है? परिभाषा से संवैधानिक सरकार का मतलब क्या होता है, संवैधानिक सरकार का अर्थ क्या होता है, बताइए कुछ। विधानमंडल द्वारा सरकार, बी कह रहा है लोकप्रिय सरकार, सी कह रहा है बहु बहुदलीय सरकार, और डी कह रहा है सीमित सरकार। तो याद रखिए इसमें डी ऑप्शन होगा आपका। एक संवैधानिक सरकार में आप देखेंगे विधायिका नहीं हो सकती है, एक द्विदलीय सरकार हो सकती है और एक लोकप्रिय सरकार होने की आवश्यकता नहीं है, उसके बजाय आप देखेंगे एक राजशाही हो सकती है फिर। और डी को छोड़कर बाकी आपके बिल्कुल गलत देखने को मिलेंगे, इसलिए आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने आठ, देखिए आप लोग मूल अधिकार फिर से आ गए आपके। तो आठ कह रहा है कि मूल अधिकारों के अतिरिक्त भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन से भाग मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा 1948 के सिद्धांतों एवं प्रावधानों को प्रतिबिंबित करता है या करते हैं। एक कह रहा है उद्देशिका, दूसरा कह रहा है राज्य की नीति निर्देशक तत्व, और डी तीसरा कह रहा है आपका मूल कर्तव्य। और नीचे दी गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर भी चुनना है। क्या करना है, सही उत्तर भी आप लोगों को चुनाव करना है इसमें। तो इसमें आप देखेंगे तीनों आपके होंगे, क्या होंगे, तीनों होंगे, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्योंकि आप देखेंगे कि जो यू डी एच आर है, जिसे आप लोग क्या कहते हैं, इसका आर्टिकल तीन अनुच्छेद तीन आप लोग पढ़ेंगे, जिसे आप लोग universal declaration of human right कहते हैं। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे 10 दिसंबर 1948 को आया था, ठीक है।
और तो इसका आर्टिकल अनुच्छेद तीन पढ़ेंगे तो प्रत्येक व्यक्ति को जीवन स्वतंत्रता और व्यक्ति की स्वतंत्रता का सुरक्षा का अधिकार दिया गया है। और वही अगर आप लोग अनुच्छेद बाईस पढ़ेंगे यू डी एच आर का, यानी कि आपका कहने का मतलब है कि universal declaration of human rights का, तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा समाज के एक सदस्य के रूप में प्रत्येक व्यक्ति को सामाजिक सुरक्षा का अधिकार दिया गया। राष्ट्रीय प्रयास और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से और प्रत्येक राज्य के संगठन और संस्थाओं के संसाधनों के अनुसार आर्थिक, सामाजिक और उसकी गरिमा, उसके व्यक्तित्व के मुक्त विकास के लिए अनिवार्य सांस्कृतिक अधिकार दिया गया है। और वहीं आप लोग देखें अनुच्छेद 26 को, तो सभी को शिक्षा का अधिकार भी दिया गया है। और यू डी एच आर का अनुच्छेद 27 अगर देखें आप लोग तो प्रत्येक को समुदाय के सांस्कृतिक जीवन में स्वतंत्र रूप से भाग लेने, कलाओं का आनंद लेने और वैज्ञानिक उन्नति और उसके लाभों में भाग लेने का अधिकार दिया गया है। तो इसमें आप लोग देखेंगे आपके डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, तीनों इसमें शामिल है। और आप देखिए कि अगर आपके अधिकारों की कोई वहाँ मान्यता नहीं है, जिस देश में आपके अधिकारों की को तरजीह ना दी जाए तो उस देश में लोकतंत्र नहीं कह सकते हैं आप लोग। और याद रखिए, केवल वोट डालना ही, अपना नेता चुनना ही लोकतंत्र नहीं होता है। आपके अधिकार किस तरह से मिल रहे हैं, आपको स्वास्थ्य व्यवस्थाएं किस तरह से मिल दिलाई जा रही हैं, ये सभी भी मायने रखते हैं। और आप लोग NCERT पढ़ते हैं तो लोकतंत्र के बारे में बहुत सरल शब्दों में पढ़ते होंगे और आपको आसानी से समझ में भी आ जाता होगा। और अभी हम लोग क्या मान के बैठे हुए हैं कि हम लोगों ने वोट डाल दिया मतलब हमारे देश में लोकतंत्र है। आप सभी जानते हैं कि इंडेक्स आते हैं, लोकतंत्र सूचकांक आते हैं, उसमें हमारी क्या स्थिति रहती है आप सभी जानते हैं। स्वतंत्रता सूचकांक निकलते हैं, उसमें भी हमारी क्या स्थिति रहती है आप सभी को पता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नौ, भारत में विधिक सेवा प्रदान करने वाले प्राधिकरण निम्नलिखित में से किस प्रकार के नागरिकों को निःशुल्क विधिक सेवाएं प्रदान करते हैं? एक कह रहा है, पहला कथन कह रहा है इसमें क्या कह रहा है, एक लाख से कम वार्षिक आय वाले व्यक्ति को, दूसरा कह रहा है दो लाख से कम वार्षिक आय वाले ट्रांसजेंडर को, और तीसरा कह रहा है तीन लाख से कम वार्षिक आय वाले अन्य पिछड़े वर्ग ओबीसी के सदस्यों को, और चार कह रहा है सभी वरिष्ठ नागरिकों को। और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर भी चुनना है। क्या करना है, सही आंसर भी चुनना है आपको। कैसे चुनोगे बताइए कुछ। इसमें आपको चार कथन दिए गए, तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका पहला कथन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा, पहला कथन बिल्कुल सही रहेगा। और आप देखें दूसरा भी बिल्कुल सही है आपका, तीसरा और चौथा आपका बिल्कुल गलत है। अब आप कहेंगे क्यों गलत है, तो इसमें आप देखें ट्रांसजेंडर के लिए 2 लाख की सीमा रखी गई है, बिल्कुल सही है। क्या है? बिल्कुल सही है। और याद रखिए, वरिष्ठ नागरिकों को मुफ्त कानूनी सहायता की पात्रता इस संबंध में कोई राज्य सरकारों द्वारा को राज्य सरकार जो भी नियम बनाते हैं उन्हीं पर रख दिया जाता है। जैसे दिल्ली का उदाहरण ले सकते हैं, वरिष्ठ नागरिक वार्षिक आय को निर्धारित सीमा के अधीन मुफ्त कानूनी सहायता प्राप्त कर सकते हैं। 60 वर्ष से अधिक आयु का कोई भी व्यक्ति मुफ्त कानूनी सहायता सेवाओं के लिए आवेदन कर सकता है, ठीक है। और एक कानून कानूनी सेवा प्राधिकरण अधिनियम है एक, उसकी धारा 12 क्या कहती है? 12 के तहत आप देखेंगे सूचीबद्ध समाज के वर्ग मुफ्त कानूनी सेवा के हकदार होंगे। इसमें आप देखेंगे अनुसूचित जाति हो गई या फिर आपके अनुसूचित जनजाति के सदस्य शामिल होते हैं। संविधान के अनुच्छेद 23 में आप देखेंगे निर्दिष्ट मानव तस्करी या बेगार के शिकार जो व्यक्ति हैं वो भी कानूनी हकदार होते हैं, और महिला या फिर आप देखते हैं बच्चा, ये भी शामिल हो सकते हैं, या फिर मानसिक रूप से बीमार या अन्यथा विकलांग व्यक्ति भी इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा। या फिर आप देखते हैं जो प्राकृतिक एक आपदाएं आती है, जैसे सामूहिक आपदा, जाति हिंसा, जाति अत्याचार, बाढ़, सूखा, भूकंप, औद्योगिक आपदा, इनसे जो शिकार हुए व्यक्ति होते हैं वो भी आप देखिए एक जो कानूनी मुफ्त कानूनी सेवा के हकदार होंगे, ठीक है। तो इसमें ज़रूर याद रखिएगा। तो इसमें आप लोग देखेंगे क्या रहेगा, पहला और दूसरा बिल्कुल सही है, लेकिन 3 और 4 बिल्कुल कथन गलत थे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 10, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। निम्नलिखित युग्मों पर क्या करना है, विचार करना है। इसमें पहला क्या, क्या कह रहा है आपसे, ये आपके अंतर्राष्ट्रीय समझौता या संगठन हो गए, ये विषय हो गए उनसे जुड़े हुए। अल्मा आटा घोषणा, लोगों के स्वास्थ्य की देखभाल, हैग समझौता, जैविक एवं रासायनिक शस्त्र, ता, तलानोआ संवाद, वैश्विक जलवायु परिवर्तन, अंडर टू गठबंधन, बाल अधिकार। उपयुक्त में से कौन से युग्म सही सम्मिलित हैं? सही सम्मिलित आपको देखना है युग्म। तो याद रखिए इसमें एक तो आपका पहला बिल्कुल सही आपका बता रहा है, जो अल्मा आटा है घोषणा, ये लोगों के स्वास्थ्य की देखभाल से जुड़ा हुआ विषय के अंतर्गत आता है। हैग समझौता ये आपका गलत होगा, और तलानोआ संवाद ये आप देखेंगे ये भी आपका बिल्कुल वैश्विक जलवायु परिवर्तन से जुड़ा हुआ है, और अंडर टू गठबंधन बाल अधिकार ये भी गलत होगा। तो इसमें आप क्या देखेंगे, 1 और 3 सही है, बाकी आप क्या देख रहे हैं, 2 और 4 गलत है। ये क्यों गलत है?
क्योंकि आप देखेंगे हैन हैग कन्वेंशन, या जिसे आप लोग हैग समझौता भी कहते हैं, ये बच्चों और उनके परिवारों को विदेशों में अवैध, अनियमित, समय से पहले या गलत तरीके से गोद लेने के जोखिमों से बचाता है। ठीक है, याद रखिएगा। और वहीं अगर हम लोग अंडर टू गठबंधन की बात करें तो राज्य और क्षेत्रीय सरकारों का एक वैश्विक समुदाय है जो पेरिस समझौते के अनुरूप महत्वाकांक्षी जलवायु कार्रवाई के लिए प्रतिबद्ध है। कौन सा? अंडर टू गठबंधन। तो इसमें आप देखेंगे एक और तीन सही था आपका, एक और तीन क्या था? सही था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने ग्यारह, संसदीय व्यवस्था वाली सरकार वह होती है जिसमें ए ऑप्शन कह रहा है कि संसद के सभी राजनीतिक दलों का सरकार में प्रतिनिधित्व होता है, बी कह रहा है संस्था सरकार संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और उसके द्वारा हटाई जा सकती है, और सी कह रहा है सरकार लोगों के द्वारा निर्वाचित होती है और उनके द्वारा हटाई जा सकती है, और डी कह रहा है सरकार संसद के द्वारा चुनी जाती है किंतु निर्धारित समयावधि के पूर्व होने के पूर्व हटाई ना नहीं जा सकती है। बताइए कुछ इसे। तो इसमें आप देखेंगे बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या कहता है? सरकार संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और उसके द्वारा हटाई जा सकती है। क्या की जा सकती है? हटाई जा सकती है। और याद रखिए क्योंकि लोग सरकार को चुनते तो हैं, यानी कि आप वोट तो डालते हैं, लेकिन सरकार को हटा नहीं सकते आप लोग। यह संसद है जो सरकार को हटा सकती है, यानी कि बी ऑप्शन आपका ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बारह, क्या कह रहा है? भारत के संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श की घोषणा करता है? भारत के संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य के आदर्श की घोषणा करता है? और आपने यहाँ भी आप लोगों ने अगर नीति निर्देशक सिद्धांत पढ़े होंगे, तत्व पढ़े होंगे, संविधान का भाग चार पढ़ा होगा, तो मुझे लगता है कि आप लोग इसका आंसर बेहतर तरीके से दे पाएंगे। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, बी कह रहा है मूल अधिकार, सी कह रहा है उद्देशिका और डी कह रहा है सातवीं अनुसूची। तो इसमें ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। देखिए एक बात और आपको बताऊं यहाँ कि संविधान के भाग तीन में जो आपको मौलिक अधिकार दिए गए, अगर ये, ये आपको नहीं मिलते हैं, सरकार आपके इन मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध लगाती है या कोई और संस्था लगाती है, तो आप सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट आपकी रक्षा करेगा आपके अधिकारों की। लेकिन आपको देखिए जो नीति निर्देशक सिद्धांत में या तत्वों में जो सुविधाएं देने की बात की गई है, उन्हें अगर सरकार चाहे तो आपको दे सकती है और नहीं चाहे तो नहीं दे सकती है। इसे आप लोग उसी तरह से देख सकते हैं जिस तरह से आपके मौलिक अधिकार हैं, यानी माफ करिए मौलिक कर्तव्य हैं। मौलिक कर्तव्यों में आप लोग चाहें तो आपके एक कर्तव्य होंगे, आप पर ज़बरदस्ती कोई नहीं कर सकता है कि आप संविधान की एक तरह से क्या करिए, उसका सम्मान करिए या अपने राष्ट्रीय प्रतीक का सम्मान करिए। अगर आप सम्मान नहीं करते हैं तो आपको जेल जाना पड़े, ऐसा कोई प्रावधान नहीं रखा गया उसमें, समझ रहे हैं। तो इसी तरह आप देखें कि आपके जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत होते हैं, तथ्य होते हैं, ये आपकी राज्य सरकारें चाहें तो आपको उपलब्ध करा सकती हैं, और जो राज्य सरकारें उपलब्ध कराती हैं उन्हें आप लोग कल्याणकारी राज्य कह सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग देख रहे हैं ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेरह, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक कह रहा है कि भारत का संविधान अपने मूल ढांचे को संघवाद, पंथनिरपेक्षता और मूल अधिकारों तथा लोकतंत्र के रूप में परिभाषित करता है। दूसरा कह रहा है कि भारत का संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता और उन आदर्शों जिन पर संविधान आधारित है कि सुरक्षा हेतु न्यायिक पुनरावलोकन की व्याख्या करता है। इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन आप लोगों को देखना है। कैसे देखोगे, कुछ बताओगे? तो इसमें आप देखेंगे कि आपका पहला कथन बिल्कुल गलत है, लेकिन दूसरा कथन बिल्कुल सही है। दूसरा कथन क्या है? बिल्कुल सही है। सुप्रीम कोर्ट ने मूल संरचना को परिभाषित किया है, संविधान को नहीं, याद रखिएगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया हुआ है? मूल संरचना को तो परिभाषित किया है, लेकिन संविधान को नहीं किया है। और संविधान का अनुच्छेद अगर आप लोग तेरह देखते हैं तो आप लोग देखेंगे कि ये आपका भारत के संविधान नागरिक का आदर्शों और न्यायिक पुनरावलोकन की बात करता है, ठीक है। तो ये आप लोग इसमें क्या लगाओगे? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, यानी कि केवल दो कथन इसमें सही है आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौदह, क्या कह रहा है? ये कह रहा है आपसे कि गांधीवादी और मार्क्सवाद के बीच एक समान सहमति पाई जाती है, यह निम्नलिखित में से कौन सी है? ए कह रहा है एक अंतिम लक्ष्य के रूप में राज्यविहीन समाज, बी कह रहा है वर्ग संघर्ष, सी कह रहा है निजी संपत्ति की समाप्ति, और डी कह रहा है आर्थिक नीतिवाद। बताइए इसमें क्या करोगे? तो इसमें आप देखेंगे तो आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या समानता? एक अंतिम लक्ष्य के रूप में राज्यविहीन समाज, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। जब मार्क्स ने भविष्य के राज्यविहीन कम्युनिस्ट समाज की बात की तो उनका मानना था कि यह ऐतिहासिक इतिहास की आवश्यकता थी और इसके लिए इस व्यक्ति या उस वर्ग या उस नैतिक की अच्छाई पर निर्भर नहीं है। और कुछ इसी तरह का आप राजनीति गांधी जी का भी देखते हैं।
ठीक है, तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे। क्वेश्चन है हमारे सामने पंद्रह है, क्या कह रहा है? भारत के संदर्भ में नौकरशाही का निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त चरित्र चित्रण है? ए कह रहा है संसदीय लोकतंत्र की व्याप्ति को विस्तार देने वाला अभिकरण, बी कह रहा है संघीय ढांचे की सुदृढ़ करने वाला अभिकरण, और सी कह रहा है राजनीतिक स्थायित्व और आर्थिक वृद्धि को सुलभ बनाने वाला अभिकरण, और डी कह रहा है लोकनीति को कार्यान्वित करने वाला अभिकरण। बताइए इन चार ऑप्शन में से एक सही होगा और वही सही बताना है आपको। तो याद रखिए लोकनीति को कार्यान्वित करने वाला अभिकरण, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। इनके बारे में भी पढ़ लिया करो, नौकरशाही के बारे में, कि नहीं पढ़ते हो नौकरशाही। इसे आप देखें, अगर नौकरशाही का अर्थ सामान्यतः आप देखेंगे अंग्रेजी भाषा की जो ब्यूरोक्रेसी है ना, शब्द से लिया गया है। और ब्यूरोक्रेसी आप देखेंगे शब्द फ्रांसीसी भाषा के ब्यूरो शब्द से लिया गया है, और इसका अर्थ यानी कि इसका मतलब होता है मेज प्रशासन या फिर कार्यालयों द्वारा प्रबंधन। और आजकल आप देखेंगे इसकी काफ़ी आलोचना भी होती है, क्योंकि क्या नौकरशाहों का क्या रवैया रहता है आप सभी जानते हैं। कहते हैं नहीं कि वो सरकार में नौकरशाही हावी हो गई है। उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में अभी आप लोग देख भी सकते थे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने सोलह, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि भारत के संविधान की उद्देशिका संविधान का भाग है किंतु कोई विधिक प्रभाव नहीं रखती है। और बी कह रहा है संविधान का भाग नहीं है और कोई विधिक प्रभाव भी नहीं रखती है। सी कह रहा है संविधान का भाग है और वैसा ही विधिक प्रभाव रखती है जैसा कि उनका उसका कोई अन्य भाग। और डी कह रहा है संविधान का भाग है किंतु उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है। तो इसमें क्या करोगे, कुछ बताओगे? उद्देशिका के बारे में पढ़े हो कि नहीं पढ़े? प्रस्तावना भी आप लोग कह देते हैं, संविधान की प्रस्तावना। और आप देखेंगे कि अगर संविधान के बारे में आपको जानना है, और संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी भी कहा जाता है, और अगर आप लोग इससे अच्छे से पढ़ेंगे और देखेंगे तो मुझे लगता है कि इसका संविधान का पूरा उद्देश्य ही मालूम आपको चल जाएगा।
आप सभी को पता होगा कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान एक तरह से पारित हुआ और कुछ प्रावधानों के साथ आप देखेंगे उस दिन संविधान लागू भी कर दिया गया था, लेकिन पूरी तरह से आप कहें प्रभावी हुआ 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से आपका संविधान लागू हुआ। और आप सभी जानते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब को संविधान का निर्माता या फिर संविधान का पिता भी कहते हैं और ये संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष भी थे, समझ रहे हैं। और संविधान सभा में अगर आप उद्देशिका की बात करें या प्रस्तावना की बात करें तो जवाहरलाल नेहरू ने, आपने देखा होगा कि 13 दिसंबर 1946 को एक उद्देशिका पेश की गई थी और जिसमें बताया गया था कि किस प्रकार संविधान तैयार किया जाना है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ पाए हैं? और इसमें उद्देशिका में आप लोग पढ़ते होंगे, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख यानी कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इद्दत द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ये है आपकी उद्देशिका या प्रस्तावना भी आप लोग इसे कह देते हैं। अब बात आती है इसमें क्या लगाओगे, तो याद रखिए इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? संविधान का भाग है किंतु इसके अन्य, उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होगा, उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है। ठीक है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। और आप देखेंगे हमारे सुप्रीम कोर्ट ने ये संविधान एक निर्णय भी दिया था जिसमें कहा था कि ये संविधान का एक हिस्सा है, समझ रहे हैं? तो इसमें आप लोग याद रखिएगा क्या डी ऑप्शन आपका सबसे उपयुक्त है, सबसे अच्छी व्याख्या करता है एक तरह से। क्वेश्चन है हमारे सामने 17, स्वर्ण ट्रांस रिजर्व ट्रांस निर्दिष्ट करता है, क्या करता है? अब इसमें ए ऑप्शन आपसे क्या क्या कह रहा है? ए ऑप्शन कह रहा है आपसे कि विश्व बैंक की ऋण व्यवस्था, बी कह रहा है केंद्रीय बैंक की किसी एक प्रक्रिया को, सी कह रहा है डब्ल्यू टी ओ द्वारा इसके सदस्यों को प्रदत्त एक साख प्रणाली को, और डी कह रहा है आई एम एफ द्वारा इसके सदस्यों को प्रदत्त एक साख प्रणाली को। तो याद रखिए इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
आरक्षित किस्त मुद्रा, इसमें आप देखेंगे जो आईएमएफ के सदस्य होते हैं ना देश, प्रत्येक सदस्य देश को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को प्रदान करना चाहिए और उपयोग, उसका उपयोग अपने उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है। अब यहाँ आप लोगों को तीन शब्द भी दिए गए हैं, इनके बारे में भी बता देता हूँ। एक आपका केंद्रीय बैंक हो गया, विश्व बैंक हो गया, डब्ल्यूटीओ हो गया और आईएमएफ हो गया। वैसे इस संगठनों पर इस तरह के जो भी संस्थान हैं, फिर चाहे आपके राष्ट्रीय स्तर के हों या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, उन पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई है। और आप लोग अगर देखिएगा, अगर कोई छूटा हुआ हो तो उसे बताइएगा, उसे भी हम लोग कवर कर लेंगे। लेकिन यहाँ एक बात हमेशा याद रखिएगा, क्या इन संगठनों को ज़रूर आपको पढ़ के पेपर में बैठना है, क्योंकि आप देखिए कि इन संगठनों से हमेशा क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और मुझे लगता है कि पुराने क्वेश्चंस पेपर आप लोगों ने उठा के देखे होंगे तो आपको मालूम ही होगा। तो इन संगठनों के बारे में याद रखिए, ये कौन सी रिपोर्टें जारी करता है, कब इसकी स्थापना हुई, भारत इसका सदस्य शामिल है, भारत देश या नहीं है, ठीक है, इसी से क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं। तो अब बात आती है वर्ल्ड बैंक की सबसे पहले। और अगर वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करें तो इसे आप लोग विश्व बैंक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? विश्व बैंक भी कहते हैं। और इसकी स्थापना की बात करें तो जुलाई 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी में देखने को मिलेगा। कहाँ? यूएसए की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग डब्ल्यूटीओ की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन, इसकी स्थापना 1 जनवरी 1995 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको जेनेवा में देखने को मिलेगा, ठीक है, जेनेवा स्विट्जरलैंड। और आईएमएफ की बात करें तो इसे आप लोग सभी देखते होंगे, क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं आप लोग इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। और इससे भी आप देखेंगे क्वेश्चंस आपके पूछ लेता है। इसकी स्थापना भी आप देखेंगे कब हुई थी? 27 दिसंबर 1945 में। इसका मुख्यालय आपको वॉशिंगटन डी डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा, ठीक है। और एक केंद्रीय बैंक की बात हुई है तो आप सभी जानते हैं कि हमारी केंद्रीय बैंक क्या है? RBI, reserve bank of India. और इसकी स्थापना की बात करें तो अंग्रेजों के समय हुई थी इसकी स्थापना। कब? 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई एक्ट 1934 के तहत कोलकाता में हुई थी। और इसका मुख्यालय आप देखेंगे कहाँ है, हेडक्वार्टर मुंबई में है। छोटे छोटे संगठन हैं यानी आप लोग जब भी कभी न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या कहीं और इनका उल्लेख देखने को मिले तो उनके बारे में एक सामान्य देख लिया करिएगा सर्च करके।
मुझे लगता है आजकल तो आपके पास स्मार्टफोन भी है, तो उसे भी आप लोग सर्च करके देख सकते हैं जब फ्री बैठे हुए हैं, कहीं जा रहे हैं। खैर छोड़िए, अगले क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ते हैं। क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन अठारह, ये कह रहा है कि भारत के संविधान के भाग चार में अंतर्निष्ठ प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। अब आप देखिए कि चार कितने बार ऐसे क्वेश्चंस आ गए, तीन चार क्वेश्चंस तो हम लोग देख चुके हैं इसके। तो पहला कह रहा है कि वे न्यायालयों द्वारा परिवर्तनीय होंगे, नीति निर्देशक सिद्धांत की बात कर रहा है, तत्वों की बात कर रहा है। दूसरा कह रहा है वे किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। और तीसरा कह रहा है इस भाग में अधिक कथित सिद्धांत राज्य के द्वारा कानून बनाने को कानून बनाने को प्रभावित करेंगे। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। क्या करना है? चुनाव करना है इनका। कैसे करोगे? तो एक तो बात आप लोग हमेशा याद रखिएगा, इसमें आपका पहला बिल्कुल गलत है, दूसरा बिल्कुल सही है और तीसरा आपका बिल्कुल सही है। अब आप लोग कहेंगे क्यों सही है? क्योंकि आपको बता दूं कि जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, समझ रहे हैं, वे न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होंगे। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं कि मान लीजिए कि आपके मौलिक अधिकार हैं संविधान के भाग तीन में, अगर इनकी सुविधा आपको नहीं मिलती है तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन आप देखेंगे कि अगर आपको किसकी, अगर आपको नीति निर्देशक सिद्धांत में जो दिए गए व्यवस्थाएं की गई, जो बातें लिखी गई हैं, जो सुविधाएं देने की देने की बात की गई है, अगर ये नहीं मिलती हैं तो याद रखिए आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हैं, किसी न्यायालय में नहीं जा सकते हैं और न्यायालय ना ही इसमें हस्तक्षेप कर सकता है। ये आपकी राज्य सरकारों पर निर्भर रहता है कि अगर राज्य सरकारें चाहें तो दिला सकती हैं और नहीं चाहें तो नहीं दिला सकती हैं। तो इसे आप लोग विशेष तौर पर याद रखिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। तो इसमें क्या क्या करोगे, इसमें दो और तीन बिल्कुल सही रहेंगे इसमें, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उन्नीस। क्या कह रहा है उन्नीस क्वेश्चन? इनका कहना है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए आप लोग। एक कह रहा है भारत के संविधान के अनुसार कोई भी ऐसा व्यक्ति जो मतदान के लिए योग्य है किसी राज्य में छह माह के लिए मंत्री बनाया जा सकता है, तब भी जब किसी भी किसी जबकि उस राज्य की विधानमंडल का सदस्य नहीं है। दूसरा कह रहा है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार कोई भी ऐसा व्यक्ति जो दांडिक अपराध के अंतर्गत दोषी पाया जाता है और जिसे पाँच वर्ष के लिए कारावास का दंड दिया गया है, चुनाव लड़ने के लिए स्थायी तौर पर निरर्थ हो जाता है, भले ही वह कारावास से मुक्त हो चुका हो। इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। और याद रखिए लास्ट में हम लोग देखेंगे कि आखिर किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि शुरू से ही आप लोग संविधान के कुछ ज़्यादा ही इस बार क्वेश्चंस देख रहे हैं, समझ रहे? तो आपको ये भी बता दूंगा कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आए हुए हैं।
तो आप लोग पहला कथन बिल्कुल सही है, इसमें इसमें कोई दोहराय नहीं है। देखिए एक सामान्य जानकारी आपको दे दूं कि केंद्र सरकार की बात हो, केंद्र सरकार में आप देखते हैं मंत्री बनने की बात हो, कैबिनेट मंत्री या राज्य मंत्री या और को, कोई मंत्री, या फिर आप देखिए प्रधानमंत्री बनने की बात हो, अगर आप लोग लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य नहीं हैं तब भी आप लोग प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री मंत्री बन सकते हैं। लेकिन, और इस लेकिन का बहुत महत्व भी है, लेकिन आपको छः महीने के अंदर, छः महीने के भीतर या तो राज्यसभा से या लोकसभा से आपको सदस्य बनना अनिवार्य होगा। और इसी तरह आप लोग राज्यों में देख सकते हैं, अगर राज्य में आपको मुख्यमंत्री बनना है या मंत्री बनना है तो जिस समय मंत्री बनना है उस समय आपके लिए अनिवार्य नहीं है कि आपको राज्यसभा या फिर माफ करिए विधानसभा और विधान परिषद का सदस्य होना अनिवार्य है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। और इसका उदाहरण आपको बता दूंगा, आपने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बारे में सुना होगा। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जब मुख्यमंत्री बनते हैं तब वो राज ना तो आप देखेंगे विधानसभा के सदस्य थे और ना ही विधान परिषद के सदस्य थे, फिर भी मुख्यमंत्री बनाए गए थे। तो उन्हीं की बात कर रहा हूँ, उन उन जैसी कई, इसलिए ये चर्चा में भी आ जाता है। लेकिन आपको छः महीने के अंदर, छः महीने के भीतर आपको या तो विधानसभा से या विधान परिषद से सदस्य बनना अनिवार्य होगा। ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा। तो ये जरूर याद रख सकते हैं आप लोग। और अगर दूसरे कथन की हम लोग बात करें, दूसरा आप कहेंगे कि गलत क्यों है, पहला तो ठीक है सही हो गया, लेकिन दूसरे की अगर बात करें हम लोग इसमें, तो याद रखिए जो आपका उन्नीस सौ इक्यावन में जो आपका लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम आया हुआ था, इसकी धारा आठ क्या कहती है, कुछ अपराधों के अपराधियों के लिए अपराधों के लिए अयोग्यता के आधार बताती है। इसमें आप देखेंगे इसकी उपधारा है एक दो, और इसमें क्या कहता है, इसके तहत कुछ अपराधों के लिए दोषी ठहराया जाता है। ठीक है, तो इसके अंतर्गत आप देखेंगे वो एक तरह से चुनाव नहीं लड़ सकता है। आठ, समझ रहे, कारावास के लिए, तो ये आपका गलत है। लेकिन आप देखेंगे ये आपका पाँच साल नहीं रखी गई, दो साल से ज़्यादा अगर कोई रहता है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। फिर राज्य वो निर्वाचन आयोग करता है, क्या करता है, किस तरह का फैसला देता है, ठीक है, और याद रखिए वो किस तरह से रहता है। अभी आप देखिए एक हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री हैं चौटाला साहब, उनके बारे में देख रहे हैं, उनके इंटरव्यू भी आप लोगों ने देखा होगा। वो अभी जेल से छूटे हुए हैं, दस साल की सज़ा हुई थी। अब वो उन्हें चुनाव लड़ने दिया जाता है या नहीं लड़ने दिया जाता है।
और अधिकतर तो आप देखेंगे आपका विधानसभा हो, लोकसभा हो, दागी ही आपको देखने को मिलेंगे, बलात्कारी, हत्यारे, डकैत। तो आप देखेंगे वो क्यों चाहेंगे, वो तो हमेशा चाहते हैं कि इस तरह का कोई प्रतिबंध ना लगाया जाए, लेकिन कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेते हैं। खैर छोड़िए, इसमें केवल आपका एक कथन सही था, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने बीस, क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारत का राष्ट्रपति ऐसे स्थान पर जिसे वह ठीक समझे संसद का सत्र आहूत आह्वान कर सकता है। दूसरा कह रहा है कि भारत का संविधान एक वर्ष में संसद के तीन सत्रों का प्रावधान करता है, किंतु सभी तीन सत्रों का चलाया जाना अनिवार्य नहीं है। और तीसरा कह रहा है एक वर्ष में दिनों की कोई न्यूनतम संख्या निर्धारित नहीं की गई जब संसद का चलना आवश्यक हो, हो। इन तीनों कथनों में से आपको सही कथन कौन सा लग रहा है, यानी कि सही कथन का चुनाव करना है। बताइए कैसे करोगे सही कथन का चुनाव। तो इसमें याद रखिए एक तो आपका पहला कथन बिल्कुल सही है, क्या है, बिल्कुल सही है आपका। और एक आप देखेंगे कि तीसरा कथन आपका बिल्कुल सही है, दूसरा आपका गलत है। क्या है, दूसरा आपका बिल्कुल गलत है। संविधान का अनुच्छेद पचासी पढ़ते होंगे, पचासी एक, इसमें राष्ट्रपति को संसद के प्रत्येक सदन को ऐसे समय और स्थान पर बैठक करने के लिए बुलाने का अधिकार देता है, लेकिन छः महीने ये में एक सत्र में उसकी अंतिम बैठक और नियत तारीख के बीच हस्तक्षेप नहीं कर किया जाता है, ठीक है। और एक वर्ष में दिनों की कोई न्यूनतम संख्या निर्धारित नहीं की गई है, ये भी याद रखिएगा। और राष्ट्रपति के पास यह भी शक्ति होती है कि संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन को बुलाने, स्थगित करने अथवा लोकसंघ लोकसभा को भंग करने की भी शक्ति किसके पास, राष्ट्रपति के। लेकिन याद रखिए लोकसभा को भंग ये मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही करता है। तो इसमें क्या करोगे, इसमें आप देखिए हुए सी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। क्या रहेगा, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्कीस, क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर आप विचार कीजिए। क्या करिए, विचार करिए। और किस तरह से विचार करोगे, औरंग राजकोष का प्रभावी प्रभारी, बिनिया बेनियान ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट, मिरासेदार राज्य का नाम है राजस्वदाता। उपयुक्त युग्मों में से कौन सही सम्मिलित है बताइए। तो याद रखिए, एक तो आप देखेंगे इसमें पहला बिल्कुल सही है, औरंग आपका राजकोषीय प्रभारी, राजकोष का प्रभारी नहीं है। बेनी बेनियान ये ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट बिल्कुल सही है। मिरासिदार ये राज्य का नामी राजस्व दाता, तो ये भी आपका सही है, यानी कि दो और तीन बिल्कुल सही है। दो तीन क्या है इसमें बिल्कुल सही है। लेकिन पहला आखिर क्यों गलत है? पहला आखिर क्यों गलत है? औरंग, औरंग के बाद में बात करें तो एक गोदाम के लिए एक फारसी शब्द था ये, और एक ऐसा स्थान जहां बेचने से पहले माल एकत्रित किया जाता हो, और यह शब्द एक कार्यशाला को भी संदर्भित करता है। ठीक है, कौन? औरंग की बात कर रहे हैं। और वनी वनियान या वनियन शब्द की बात करें तो ये संस्कृत बंगला शब्द है। व्यापारी, वणिक जानते हो, व्यापारी भी कहते थे इसे आप लोग। रेयत बाड़ी में आप लोगों ने एक बंदोबस्त प्रणाली भी सुनी होगी, इसमें सरकारों ने मीरा सिदार या सिदारों के बारे में काफ़ी सुना होगा। इन्हें भूमि के एकमात्र मालिक के रूप में मान्यता दी गई थी उस समय। तो राज्य का नामित राजस्वदाता बिल्कुल सही है, इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने बाईस, क्या कह रहा है? भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या करना है? विचार करना है। इसमें पहला ऑप्शन क्या कह रहा है? पहला ऑप्शन, पहला कथन इसमें कह रहा है आपसे, स्थाविरवादी महायान बौद्ध धर्म से समृद्ध है। दूसरा कह रहा है लोकोत्तरवादी संप्रदाय बौद्ध धर्म के महासंघिक संप्रदाय की एक शाखा थी। और तीसरा कह रहा है महासंघिकों द्वारा बौद्ध की देवत्वरोपण ने महायान बौद्ध धर्म को प्रोत्साहित किया। और इन तीनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन का चुनाव करना है। कैसे करोगे? तो इसमें आप याद रखिए, पहला बिल्कुल कथन गलत होगा, दूसरा आपका ठीक है और तीसरा आपका ठीक है, दूसरा और तीसरा ठीक है। क्योंकि आप बता दें स्थाविरवादी ये आप देखेंगे थेरवादिन थे, ठीक है, और आप देखेंगे ये लोकोत्तरवादी संप्रदाय बौद्ध धर्म के महासंघिक संप्रदाय की एक शाखा थी। महासंघिक स्कूल पहले वैशाली के क्षेत्र में हुआ करता था और अमरावती और नागार्जुन कोष के केंद्रों के साथ दक्षिण भारत में भी फैला था ये, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा।
बौद्ध स्कूलों में से एक था ये। और तीसरा भी आपका बिल्कुल सही है। चलिए इसमें क्या लगाओगे, दो और तीन बिल्कुल सही रहेगा, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने तेईस, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है? सही व्याख्या करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है? ए कह रहा है इसमें कि भारत के दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे, और बी कह रहा है इसमें भारत के वस्त्र उद्योग में मशीनों का बड़ी संख्या में प्रवेश हुआ था, और सी कह रहा है इसमें देश के अनेक भागों में रेलवे लाइन बिछाई गई थी, और डी कह रहा है ब्रिटिश उत्पादन के आयात पर भारी शुल्क लगाया गया था। तो याद रखिए इसमें ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे इसमें, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा चौबीस, क्या कह रहा है? भारत के इतिहास में निम्नलिखित घटनाओं पर आपको विचार करना है। क्या करना है? विचार ही करोगे। इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है कि राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय, दूसरा कह रहा है महेंद्र वर्मन फर्स्ट के अधीन पल्लव सत्ता की स्थापना, और तीसरा कह रहा है परांतक फर्स्ट द्वारा चोल सत्ता की स्थापना, और चार कह रहा है गोपाल द्वारा गोपाल द्वारा पाल राजवंश की स्थापना। इन सभी घटनाओं का प्राचीन काल से आरंभ कर सही कालानुक्रम व्यवस्थित करना है एक तरह से आपको। उल्टे सीधे क्रम में दिए गए हैं तो आपको सही क्रम में लगा के देखना है। तो ये पहले तो इन घटनाओं के बारे में आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो आप देखेंगे कि राजा भोज के अधीन प्रतिहारों की बात करें आप लोग तो यह लगभग आठवीं नौवीं सदी की बात है सी की, ठीक है। और अगर हम लोग महेंद्र वर्मन की बात करें तो महेंद्र वर्मन प्रथम ने सातवीं सी की शुरुआत में पल्लव राजा के रूप में वर्तमान आंध्र प्रदेश और वर्तमान तमिलनाडु के उत्तरी क्षेत्रों पर शासन किया था। वहीं अगर हम लोग परांतक प्रथम की बात करें तो ये 907 सी में शासन इसने किया था, ठीक है। 907 से आप देखें तिरपन के बीच। वहीं आप लोग अगर गोपाल की बात करें तो ये आप देखेंगे 750 के आसपास सी के बाद आसपास देखेंगे। तो इसमें आप लोग किस तरह से आप लोग फिर लगाओगे, अब तो आपको समझ में आ गया होगा। तो सबसे पहले आप लोग दो पे जाओगे, दो को एक पर लाओगे, फिर आप चार पर जाओगे, दूसरे नंबर पर लाओगे इसे, फिर आपको पहले को तीसरे नंबर पर लाओगे और फिर बचता है तीसरा, तो इसे चौथे नंबर पर लाओगे। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन हो जाएगा, दो चार एक तीन, इस तरह से ये घटनाएँ क्रम से लगेगी आपकी। क्या लगेगी? घटनाएँ क्रम से लगेगी। सी कॉमन ईरा, समझते हो? चलिए, तो इसमें क्या लगो, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः उल्लिखित हुंडी के स्वरूप की परिभाषा बताता है? किसके? हुंडी के। किसके? हुंडी के। महेंद्र वर्मन, ये बता तो चुका हूँ। देखिए सी क्या हो गया, निम्नलिखित में से कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः उल्लिखित हुंडी के स्वरूप की परिभाषा बताता है? कौन बताता है? इसमें ये ऑप्शन क्या कह रहा है आपसे? ए का कहना है आपसे हुंडी, हिंदी नहीं हुंडी, राजा द्वारा अपने अधीनस्थों को दिया गया परामर्श। बी कह रहा है प्रतिदिन का लेखा जोखा अंकित करने वाली वाही वही, और सी कह रहा है विनिमय पत्र, और डी कह रहा है सामंत द्वारा अपने अधीनस्थों को दिया गया आदेश। तो याद रखिए इसमें विनिमय पत्र होगा। हुंडी एक वित्तीय साधन जो मध्यकालीन भारत में व्यापार और क्रेडिट लेन देन में उपयोग के लिए विकसित किया गया था। क्या होगा? ये बिल ऑफ एक्सचेंज यानी कि विनिमय पत्र, हुंडी। इस तरह के शब्द भी कई बार पूछ लेता है कि इस शब्द का किससे संबंध रखता है, इसका मतलब क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छब्बीस, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश गणेश देउस्कर की पुस्तक देशेर कथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आप विचार करिए। पहला कथन कह रहा है इस पुस्तक ने औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क की संमोहक विजय के विरोध में चेतावनी दी। और दूसरा कह रहा है इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोक गीतों को प्रेरित किया। और तीसरा कह रहा है देउस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया था। और इसमें आप लोगों को तीनों में से तीनों कथनों को पढ़ना है, उसके बाद सही कथन चुनाव करना है। किसका? सही कथन का चुनाव करना है। किसका? सही कथन का क्या करोगे? चुनाव करोगे आप।
अगर सखाराम गणेश की बात करें देउस्कर की, तो ये अठारह सौ उनहत्तर के आसपास आप देखेंगे, उनहत्तर से बारह, उन्नीस बारह के बीच काम करते हैं, देश में रहते हैं। दे देसेर कथा यानी कि राष्ट्र की कहानी, ये उन्नीस सौ चार में इन्होंने लिखी थी। और इसमें आप देखेंगे तीनों कथन बिल्कुल सही होंगे। इसमें आपके क्या होंगे, तीनों कथन आपके बिल्कुल सही होंगे। तो आप देखिए आज़ादी में हर किसी का योगदान रहा है। कहते हैं ना कि उस समय आप बोल नहीं पा रहे थे तो आप लिख रहे थे, और जो लिख नहीं पा रहा था वो बोल रहा था, चुप नहीं बैठा हुआ था। और जिन्होंने बोला और जिन्होंने लिखा उनका आप देखते हैं इतिहास में नाम भी है, वरना आप समझ सकते हैं वहाँ भी जनसंख्या बहुत रही होगी। आज भी आप देख सकते हैं एक सौ तीस पैंतीस करोड़ जनसंख्या होने जा रही है आपकी। इतिहास में कितने लोगों का नाम लिखा जाएगा? गिने चुने लोगों का जो अपना काम कर रहे होंगे, ठीक है। और इतिहास में तो कर्म ही याद रखे जाते हैं। आज आप लोग रानी लक्ष्मीबाई की पूजा करते हैं, क्यों करते हैं? आज आप लोग भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की पूजा करते हैं, और आपको मालूम होना चाहिए कि अंग्रेजों के समय इन्हें देशद्रोही, आतंकवादी कहा जाता था। सिंधिया को आप लोग पढ़ते हैं ना, आज की स्पेशल कोई इतिहास की बुक को आप लोग पढ़ा के उठा के देखिए, उसमें साफ लिखा हुआ है कि सिंधिया गद्दार था। लेकिन उस समय आप देखिए इन्हें बड़ा देशभक्त कहा जाता था, राष्ट्रवादी कहा जाता था, क्योंकि अंग्रेज़ों से इनकी बड़ी मित्रता थी और उनका साथ दिया करते थे। तो ये सभी मायने रखते हैं आपके कामकाज। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, डी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, गांधी इरविन समझौते में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित था या थे? था या थे, बताइए। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के लिए कांग्रेस को आमंत्रित करना, बी कह रहा है, दूसरा कह रहा है कथन इसमें असहयोग आंदोलन के संबंध में जारी किए गए अध्यादेशों को वापस लेना, और तीसरा कह रहा है कि पुलिस ज्यादतियों की जांच हेतु करने हेतु गांधी जी के सुझाव को स्वीकृति देना, और चार कह रहा है कि केवल उन्हीं कैदियों की रिहाई जिन पर हिंसा का अभियोग नहीं था। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। क्या करना है, सही उत्तर आप लोग देखना है इसमें से।
तो इसमें आप लोग देखोगे अगर तो एक तो आपको देखने को मिलेगा इसमें पहला कथन बिल्कुल सही रहेगा, दूसरा भी बिल्कुल सही रहेगा, लेकिन तीसरा आपका गलत, और इसमें चार कथन भी बिल्कुल सही रहेगा आपका। आप लोग देखते होंगे गांधी और उस समय के जो तत्कालीन वायसराय थे लॉर्ड इरविन, इनके बीच एक समझौता हुआ था। इसे ही आप लोग गांधी इरविन समझौता भी कह देते हैं, गांधी इरविन पैक्ट भी कहते हैं। ये बात है 1931 की, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। इसमें आपका क्या होगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, एक दो चार, एक दो चार। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 28, आसपास से समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका विटाल विध्वंसक किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? इसमें ए ऑप्शन आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है? ए ऑप्शन कह रहा है कि गोपाल बाबू, गोपाल बाबा वलंगकर, बी कह रहा है ज्योतिबा फूले, सी कह रहा है मोहनदास करमचंद गांधी यानी कि गांधी साहब, और डी कह रहा है भीमराव और भीमराव और रामजी अंबेडकर यानी कि अंबेडकर साहब। तो याद रखिए गोपाल बाबा वलंगकर, ठीक है, ये आप बात, बात है 1888 की बात है, ठीक है, तो इसे भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 29, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप और द्रोणवाप शब्द क्या निर्दिष्ट करते हैं, क्या बताते हैं? कौन कौन से? एक तो आपका है कुल्यावाप और एक आपका द्रोणावाप। ये दोनों शब्द क्या बताते हैं, क्या निर्दिष्ट करते हैं? तो इसमें आप देखें कि भूमाप से संबंधित है। किससे? भूमाप से संबंधित है। माप की इकाइयों के बारे में एक तरह से बात करते हैं। चलिए इसे भी याद रखिएगा। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें, ए ऑप्शन क्या रहेगा, बिल्कुल ठीक है आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 30, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी प्रजा को इस अभिलेख के माध्यम से परामर्श दिया? कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने की दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करता है या फिर अपने संप्रदाय के प्रति अत्यधिक भक्ति के कारण अन्य संप्रदाय की निंदा करता है, वह अपितु अपने संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। ऐसे ही एक तरफ आप लोग इस तरह से भी समझ सकते हैं कि आप मान लीजिए दूसरे को सम्मान देते हैं तो आप भी सम्मान पाओगे। मान लीजिए कि आप दूसरे को अपमानित ही करते रहोगे तो असल में उसका अपमान नहीं कर रहे हैं, तुम, तुम्हारा खुद अपमान गिरेगा। तो उसी तरह से है कि आप दूसरे के धर्म को मतलब सम्मान दे रहे हैं तो सामने वाला भी आपके धर्म को सम्मान देगा। अगर आपके दूसरे के धर्म को एक तरह से आप देखिए उसकी निंदा ही करते रहते हैं, उसे नीचा ही दिखाते रहते हैं, तो असल में आपके धर्म की निंदा हो रही है, आपका धर्म नीचे जा रहा है। इनका कहने का मतलब यही है। अशोक, समुद्रगुप्त और हर्षवर्धन या फिर कृष्णदेव राय। तो इसमें आप देखेंगे अशोक, ये आप देखते हैं मौर्य साम्राज्य का एक शासक था अशोक, उसी की बात हो रही है। तो इसमें आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है? इनका कहना है आपसे, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में परामिता शब्द का सही विवरण निम्नलिखित में से कौन सा है? सही विवरण निम्नलिखित में से कौन सा है? ए ऑप्शन इसमें क्या कह रहा है आपसे? ए ऑप्शन कह रहा है आपसे सूत सूत पद्धति में लिखे गए प्राचीनतम धर्म शास्त्र पाठ, और बी कह रहा है इसमें आपसे वेदों के प्रा, प्राधिकार को अस्वीकार करने वाले दार्शनिक संप्रदाय, और सी कह रहा है परिपूर्णताएं जिनकी प्राप्ति से बौद्धिक सत्य पद प्रशस्त हुआ, और डी कह रहा है आरंभिक मध्यकालीन दक्षिण भारत की शक्तिशाली व्यापारी श्रेणियाँ। तो इनमें से आप एक तो सही होगा कि ये भी नहीं होगा। तो इसमें आप देखेंगे कि आपका सी ऑप्शन ठीक रहेगा, परिपूर्णताएं जिनकी प्राप्ति से बौद्धिक सत्य पथ प्रशस्त हुआ, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। उदारता, करुणा, दस सिद्धियां, ठीक है, परामिता। तो इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बत्तीस, क्या कह रहा है? भारतीय इतिहास के संदर्भ में अट्ठारह सौ चौरासी का रखमाबाई मुकदमा किस पर केंद्रित था? महिलाओं को शिक्षा पाने का अधिकार, दूसरा कह रहा है सहमति की आयु, तीसरा कह रहा है दंपत्ति अधिकारों का प्रत्यास्थापन, और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। कैसे चुनोगे? तो इसमें आप देखेंगे पहला बिल्कुल कथन है, क्या है? बिल्कुल गलत है।
इसमें आपने देखा होगा रखमाबाई कानूनी मामलों में शामिल होने के कारण इतिहास में अपनी पहचान बनाई है इसने। और इसकी जिसे सहमति अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे की आयु के अधिनियम में योगदान दिया है इसने। शादी के लिए आप देखेंगे बारह साल थी पहले। तो इसमें क्या रहेगा आपका? शिक्षा के पानी को अधिकार, इसमें बिल्कुल ऐसा कुछ भी शामिल नहीं था। दो और तीन बिल्कुल ठीक रहेगा इसमें, पहला कथन बिल्कुल गलत रहेगा। और अठारह सौ चौरा चौरासी के बाद आप पचासी भी आता है, और उसमें आपने देखा है कांग्रेस, जो आप देखते हैं ना राष्ट्रीय कांग्रेस, इसकी स्थापना उसी समय हुई थी। इसमें आपका बी ऑप्शन ठीक रहेगा। क्या रहेगा? ठीक रहेगा। और इसी के बाद आप देखेंगे बाल विवाह को अवैध भी बनाया गया था इसी के कारण। तो इसमें आपका बी ऑप्शन यानी कि दो और तीन बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारे सामने तैंतीस क्या कह रहा है? इनका कहना है कि निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का ह्रास हुआ। निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का ह्रास हुआ? ए कह रहा है कि नील के उत्पादकों के अत्याचारी आचरण के प्रति काश्तकारों का विरोध। बी कह रहा है नई खोजों के कारण विश्व बाजार में उस इसका आलापकर होना। और सी कह रहा है नील की खेती का राष्ट्रीय नेताओं द्वारा विरोध किया जाना। और डी कह रहा है उत्पादों के ऊपर सरकार का, उत्पादकों के ऊपर सरकार का नियंत्रण। तो आपको बता दूं कि उस समय नई खोजें हो गई थी और आप देखेंगे नई जो उनसे रंग बनाने बनाए जाने लगे थे। उसके बाद आप देखेंगे कि वो रंग बड़े सस्ते पड़ते थे, तो इसी के कारण नील की खेती में कमी आई उस समय रसायनों से। एक नाम था सिंथेटिक इंडिगो, ये भी नील के रंग का ही होता था। ये अठारह सौ बयासी के आसपास बनाया गया था। तो इसमें आपका बी ऑप्शन ठीक रहेगा। क्वेश्चन नंबर है चौंतीस, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी? बताइए।
और याद रखिए इस तरह के आपके जो भी गवर्नर हैं, जो भी हमारे देश में गवर्नर रहे हैं अंग्रेज़ों की तरफ से, उनके बारे में भी विस्तार से आप अपने पास एक जानकारी रखिएगा, समझ रहे हैं? उनका समयकाल क्या रहा है, उनके समयकाल में कौन-कौन सी घटनाएँ घटी। फिर आप देखिए कि आपके भारत के गवर्नर जनरल रहे हैं लॉर्ड विलियम बेंटिक से लेकर आप देखेंगे, और फिर उसके बाद आप देखेंगे वायसराय का नाम भी आप लोगों ने सुना होगा, तो वायसराय के बारे में सभी वायसराय को भी याद रखिएगा, उनके क्या-क्या काम रहे हैं, उनका समय क्या रहा है, उनके समय की घटनाएँ क्या-क्या रही हैं, ठीक है। तो अगर वेलेजली की बात करें, लॉर्ड वेलेजली, ये आप देखेंगे गवर्नर हुआ करता था और इसका समय रहता है सत्रह सौ अंठानवे से उन्नीस, सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच के बीच ये रहता है। और इसके समय आप देखेंगे ब्रिटिश साम्राज्य में सहायक संधि प्रणाली अपनाई जाती है। इसमें आप देखेंगे हैदराबाद शामिल किया जाता है, अवध, मैसूर, तंजौर, भोंसले, मराठा, इन सबको भी शामिल किया जाता है। और इसमें आप देखेंगे इसी के समय चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध भी हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे में। और इसी के समय आप देखेंगे सेकंड आंग्ल मराठा युद्ध भी हुआ था अठारह सौ तीन से लेकर अठारह सौ चार के बीच। और इसी के समय आप देखेंगे बेसिन की संधि भी हुई थी अठारह सौ दो में बाजीराव सेकंड और अंग्रेजों के बीच। और इसी के समय आप देखेंगे फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में बनाया गया था। लेकिन यहाँ पूछा है कि विलियम कलकत्ता में फोर्ट विलियम की कॉलेज की स्थापना किस लिए की गई थी, तो इसमें कह रहा है कि ये ऑप्शन कह रहा है उसे लंदन में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ऐसा कह, करने के लिए कहा था। बी कह रहा है वह भारत में प्राच्य ज्ञान के प्रति अभिरुचि पुनः जागृत करना चाहता था। सी कह रहा है वह विलियम केरी और उसके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहता था। वह डी कह रहा है वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहता था। क्या करना चाहता था ये तो उसी से पूछना पड़ेगा। तो इसमें आप देखेंगे डी आपका बिल्कुल सही होगा, वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहता था, ठीक है। और इसीलिए आप देखें वो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी और यहाँ विभिन्न भाषाओं में शिक्षा दी गई थी कलकत्ता। चलिए तो इसमें आपका डी ऑप्शन होगा। अगला क्वेश्चन है पैंतीस, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान अथवा महान उपद्रव निम्नलिखित में से किस घटना का विवरण था, बताइए। पहला ऑप्शन कह रहा है अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आप लोगों ने देखा है, सुना है, ये किसके समय हुआ था? ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसके समय हुआ था? तो याद रखिए इस समय वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह उसी के समय हुआ था।
1921 के मोपला विद्रोह का, और सी कह रहा है अठारह सौ अंठावन उनसठ से साठ के बीच नील विद्रोह का, और डी कह रहा है अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के बीच बिरसा मुंडा विद्रोह का। तो याद रखिए डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक में आप देखेंगे मुंडा एक कृषि और राजनीतिक सामग्री के साथ एक धार्मिक आंदोलन विद्रोह भी चलाता था बिरसा मुंडा। उन्होंने ठेकेदारों, जागीरदारों, राजाओं, हल्कियों को मारकर भूमि में मुंडा शासन स्थापित करने का लक्ष्य रखा था। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छत्तीस, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि प्राचीन भारत के विद्वानों, साहित्यकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आप विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है कि पर्णी पुष्यमित्र शुंग से संबंधित है, दूसरा कह रहा है अमर सिंह हर्षवर्धन से संबंधित है, और तीसरा कह रहा है कालिदास चंद्रगुप्त सेकंड से संबंधित है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? सही कथन आपको बताना है। क्या करना है? सही कथन बताओगे तो इसमें आप लोग देखेंगे, पढ़ेंगे तो इसमें पहला आपका बिल्कुल गलत बताएगा, दूसरा भी बिल्कुल गलत बताएगा, तीसरा बिल्कुल सही है, यानी कि सी ऑप्शन होगा। और पहला और दूसरा गलत क्यों है? क्योंकि आप देखेंगे इसमें पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग ये कब रहता है? ये आपका ये एक सौ एक सौ पचासी ईसा पूर्व से एक सौ उनचास ईसा पूर्व के बीच इसका शासन रहता है। और आप देखेंगे अगर आप पढ़ने की बात करें तो ये आप देखेंगे कि चार ईसा पूर्व के आसपास रहा है ये, तो ये बिल्कुल गलत होगा। अमर सिंह की अगर हम बात करें तो ये प्राचीन भारत की एक संस्कृत व्याकरणविद हुआ करते थे, कवि थे और विक्रमादित्य से संबंधित थे। उनके नौ रत्नों में से एक थे विक्रमादित्य के, ठीक है, ना कि हर्षवर्धन के। और आप देखेंगे कालिदास की बात करें तो कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि थे। कौन? कालिदास की बात कर रहा हूँ। और कालिदास की आप लोग रचनाओं को भी याद रखें क्योंकि इनसे कई बार क्वेश्चन पूछ लिया है आपसे, कई बार आ चुका है।
अगर आप चाहें तो बता दूं इनकी रचनाओं के बारे में। अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, मालविकाग्निमित्र, उत्तर काल मृतम, सिंगार। और आप देखेंगे इसमें अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूत, रघुवंश, कुमार संभव, ऋतु संहार। तो इसमें आपका केवल तीन था सही, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतीस, क्या कह रहा है? मानव प्रजनन तकनीकी में अभिनव प्रगति के संदर्भ में प्राकृकेंद्रिक स्थानांतरण का प्रयोग किस लिए होता है? किस लिए होता है? ए ऑप्शन इसमें क्या कह रहा है? ए ऑप्शन कह रहा है कि इन विट्रो अंड के निषेचन के लिए दाता शुक्राणु का उपयोग। बी कह रहा है शुक्राणु उत्पन्न करने वाली कोशिकाओं का अनुवांशिक रूपांतरण। सी कह रहा है स्टेम कोशिकाओं का कार्यात्मक भ्रूणों में विकास। और डी कह रहा है संतान में शुद्ध कणिका वाले रोगों का निरोध। तो ये याद रखिए इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? एक तरह से संतानों में माइटोकॉन्ड्रियल रोगों के संचयन को रोकने के लिए इसका उपयोग होता है, ठीक है, डी ऑप्शन ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तीस, विकास की वर्तमान स्थिति में कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निम्नलिखित में से किस कार्य को प्रभावी रूप से कर सकती है? इसमें पांच कथन दिए गए और इनमें से आपको सही एआई के बारे में जानना है या देखना है। औद्योगिक इकाइयों में विद्युत की खपत कम करना, दूसरा कह रहा है सार्थक लघु कहानियों और गीतों की रचना, तीसरा कह रहा है रोगों का निदान, चार कह रहा है टेक्स्ट से स्पीच में परिवर्तन, और पांच कह रहा है विद्युत ऊर्जा का बेतार संचरण। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही आप लोग चुनिए। तो इसमें याद रखिए आपके पांचों बिल्कुल होंगे। क्या होंगे? पांचों होंगे, यानी कि डी ऑप्शन आपका होगा। इसमें एक तकनीक है, टेक्नोलॉजी है, इसे आप लोग एक तरह से कृत्रिम होशियारी भी कहते हैं, कृत्रिम बुद्धि भी कहते हैं, बनाई हुई बुद्धि।
हमारे पास तो आप देखते हैं और अन्य जानवरों जंतुओं के पास प्राकृतिक बुद्धि होती है, ऊपर वाले ने दी हुई है, लेकिन आप देखेंगे इसे बनाया हुआ है हम लोगों ने, वैज्ञानिकों ने, उसी की बात हो रही है। ठीक है, चलिए, पता नहीं अभी क्या क्या हो जाए, होने वाला है आगे आके, समझ रहे हैं कौन कौन सी तकनीकी विकसित की जाएंगी, कहीं हमारा काम ही ख़त्म ना हो जाए। अब आप सोचिए कि अगर हम जैसी, हम लोगों जैसी सोचने समझने की बुद्धि सभी के पास हो गई, मशीनों के पास, तो हमारा क्या होगा हम लोगों का। खैर छोड़िए इसे। उनतालीस, दृश्य प्रकाश संचार वीएलसी तकनीक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एक कथन करा है वीएलसी 375 से 750 एनएम वाली विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम तरंग दैर्ध्यों का उपयोग करती है। और दूसरा कह रहा है वीएलसी में को दीर्घ परासी प्रकाशी बेतार संचार के रूप में जाना जाता है। तीसरा कह रहा है वीएलसी ब्लूटूथ की तुलना में डेटा की विशाल मात्रा को अधिक तेजी से प्रेषित कर सकता है। और चार कह रहा है वीएलसी में विद्युत चुम्बकीय व्यक्ति व्यक्तिकरण नहीं होता है। इनमें से आपको सही उत्तर चुनना है नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर आपको चुनना है। बताइए, इसमें भी कुछ बताइए। तो इसमें आप देखेंगे तो आपका पहला कथन बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा गलत कथन है, तीसरा भी सही है और चौथा भी सही है आपका। तीसरा केवल, दूसरा केवल गलत है। क्या है? दूसरा गलत है। ये आप देखेंगे तो वीएलसी, जिसे आप लोग विजिबल लाइट कम्युनिकेशन भी कहते हैं, एक डेटा संचार संस्करण है जो 400 से 800 के टी एच जेड के बीच, यानी कि 780 से 335 एन एम के बीच दृश्य प्रकाश का उपयोग करता है। और वीएलसी ऑप्टिकल वायरलेस संचार प्रौद्योगिकी का एक सबसेट है, लेकिन यह कम दूरी का संचार है, ना कि दीर्घ। ठीक है, 1 3 4, यानी कि, यानी कि क्या, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया। ब्लॉकचेन तकनीक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है एक, यह एक सार्वजनिक खाता है जिसका हर कोई निरीक्षण कर सकता है, परंतु जिसे कोई भी एक उपभोक्ता नियंत्रित नहीं करता। दूसरा कह रहा है ब्लॉकचेन की संरचना और अभिकल्प ऐसा है कि इसका समूचा डेटा केवल क्रिप्टो करेंसी के विषय में है। और तीसरा कह रहा है ब्लॉकचेन की आधारभूत विशिष्टियों पर आधारित अनुप्रयोगों को बिना किसी व्यक्ति की अनुमति के विकसित किया जा सकता है। इन तीनों में से आपको सही उत्तर चुनना है। इन तीनों कथनों में से सही कथन आपको चुनना है। बताइए कैसे चुनोगे?
तो इसमें आप देखेंगे पहला ठीक है, दूसरा आपका गलत है, लेकिन तीसरा ठीक है। तीसरा, दूसरा गलत इसलिए है क्योंकि ब्लॉकचेन का उपयोग विभिन्न उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है, जिसमें से क्रिप्टो करेंसी उनमें से एक है। और आप देख रहे हैं क्रिप्टो करेंसी आजकल काफ़ी ही चर्चा में बनी हुई है और इसीलिए इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। क्रिप्टो करेंसी अभी भारत सरकार ने इसे मान्यता नहीं दी हुई है, पता है भारत सरकार ने इसे आप लोग क्रिप्टो करेंसी को डिजिटल करेंसी भी कहते हैं और एक तरह का एक डिजिटल एसेट है जिसका इस्तेमाल आप किसी चीज़ को ख़रीदने या सर्विस के लिए कर सकते हैं, इसका पेमेंट। और इसका peer to peer electronic system होता है जिसका इस्तेमाल हम इंटरनेट के माध्यम से रेगुलर करेंसीज की जगह गुड्स एंड सर्विस को परचेज करने के लिए कर सकते हैं, ख़रीदने के लिए। और इसका उपयोग आजकल आप देखिए सबसे ज़्यादा उपयोग इसका इसलिए किया जा सकता है कि मान लीजिए आप लोगों को क्या करना है, किसी का किसी ने अपहरण किया हुआ है, किडनैप किया हुआ है, उसे पेमेंट करना है, या फिर आप देखिए कि इसका इस्तेमाल ऐसी जगह करना है कि किसी तीसरे व्यक्ति को आपको मालूम ही ना चलने देना हो, तो वहाँ भी इसका उपयोग बड़े गुप्त तरीके से हो सकता है। बिटकॉइन के बारे में भी पुनः पढ़े होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या रहेगा आपका, केवल एक कथन ठीक रहेगा इसमें, केवल एक, क्या क्यों एक और तीन, यानी कि आपका डी ऑप्शन ठीक है, ठीक है, एक और तीन कथन। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतालीस। इनका क्या कहना है? इनका कहना है कार्बन नैनो ट्यूब, कार्बन नैनो ट्यूबों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आप विचार कीजिए। इसमें कह रहा है, पहला कथन कह रहा है कि इनको मानव शरीर में औषधियों और प्रतिजनों के वाहकों के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। दूसरा कह रहा है इसको मानव शरीर के क्षतिग्रस्त भाग के लिए कृत्रिम रक्त कोशिकाओं के रूप में बनाया जा सकता है। और तीसरा कह रहा है कि इनका जैव रासायनिक संवेदकों में उपयोग किया जा सकता है। और चार कह रहा है कि कार्बन नैनोट्यूब जैव निम्नीकरण निम्नीकरणीय होती है। इन चारों में से आपको सही कथन चुनना है। तो आपको बता दूं इसमें चारों कथन बिल्कुल सही है। क्या है? चारों कथन बिल्कुल सही है आपके। नैनो ट्यूब, नैनो ट्यूब की संरचना, इसे शरीर में एक दवा के परिवहन यानी कि ले जाने के लिए कंटेनर के रूप में उपयोग करने की अनुमति देती है। नैनो ट्यूब बहुत ही छोटा, समझ रहे हैं, कार्बन नैनो ट्यूब एक कार्बन परमाणुओं से बने होते हैं, बहुत ही हल्के खोखले। इनका आप देखिए कि मानव बाल के व्यास का दसवां हजार हिस्सा रहता है, बहुत छोटा सा। चलिए खैर छोड़िए, आपने कोरोना वायरस को भी तो देखा है जिसने हमारी औकात याद दिला दी, वो भी हमारे बाल से भी कई गुना छोटा वायरस है। देखन में छोटा लगे घाव करे गंभीर, तो वही हाल इसका भी है। तो इसमें डी ऑप्शन लगा देना, ठीक है। क्वेश्चन है हमारे सामने बयालीस, क्या कह रहा है ये? इनका कहना है आपसे कि निम्नलिखित गति गतिविधियों पर विचार कीजिए। एक कह रहा है खेत में फसल पर पीड़कनाशी छिड़कना, दूसरा कह रहा है सक्रिय ज्वालामुखियों के मुखों का निरीक्षण करना, और तीसरा कह रहा है डीएनए विश्लेषण के लिए उत्क्षेपण करती हुई हेलों के श्वास के नमूने नमूने एकत्रित करना। तकनीक के वर्तमान स्तर पर उपयुक्त गतिविधियों में से कौन किसे ड्रोन के उपयोग से सफलतापूर्वक किया जा सकता है? ड्रोन, आप देख रहे हैं कि आजकल ड्रोनों का उपयोग आपने देखा होगा कि शादी वगैरह में आ जाते हैं कार्यक्रम में, इस तरह का कोई प्रोग्राम होता है, उसमें ड्रोन से आप देखते हैं तस्वीरें भी ली जाती हैं आजकल। अभी हाल ही में आपने देखा होगा जम्मू कश्मीर में काफ़ी ड्रोन दिखाई दिए हुए थे और उसमें आपने देखा है कि वो एक जगह से दूसरे जगह इस तरह के जो हथियार होते हैं उन्हें भी पहुंचाने में हो रहा है। आप देखिए ड्रोन का उपयोग करके आप एक सामान को दूसरी जगह सामान पहुंचा सकते हैं, तो उसी ड्रोनों की बात हो रही है। तो इनमें आप देखिए तीनों में आप इनका उपयोग कर सकते हैं। आप देखिए खेतों में आराम से फसल छिड़क सकते हैं लोग, जिस तरह से आप देखते हैं लेके चलते हैं वो ऊपर से आप देखिए आप कंट्रोल करिए और आप इस, इस तरह से कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए खैर छोड़िए, इसमें आप क्या लगाओगे, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतालीस, क्या कह रहा है? यह प्रयोग तीन ऐसे अंतरिक्ष यानों के को काम में लाएगा जो एक समबाहु त्रिभुज की आकृति में उड़ान भरेंगे, जिसमें प्रत्येक भुजा की एक मिलियन किलोमीटर लंबी और यानों के बीच लेजर चमक नहीं चमक रहेगी रही होगी। कथित प्रयोग किससे संदर्भित करता है, किसके बारे में बात कर रहा है? तो ये आप देखेंगे ए ऑप्शन कह रहा है आपसे कि वॉयेजर टू, बी कह रहा है न्यू हॉरो हॉराइजन्स, तीसरा कह रहा है लिसा पाथफाइंडर और डी कह रहा है इवोल्व लिसा। तो याद रखिए डी होगा इसमें। ये आप देखेंगे यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के नेतृत्व में गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाने और सटीक रूप से मापने के लिए एक मिशन है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा। साइंस टेक भी पढ़ते रहा करिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चवालीस, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक कह रहा है कि भावी माता पिता के अंड या शुक्राणु उत्पन्न करने वाली शुक्राणुओं में अनुवांशिक परिवर्तन किए जा सकते हैं। दूसरा कह रहा है व्यक्ति का जीनोम जन्म से पूर्व प्रारंभिक भ्रूणीय अवस्था में संपादित किया जा सकता है। और तीसरा कह रहा है मानव प्रेरित बहुसक्त स्टेम कोशिकाओं को एक सूकर के भ्रूण में अंतर्वेशित किया जा सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? आपको इन तीनों में से सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन चुनना है। तो इसमें भी आप देखेंगे आपके तीनों बिल्कुल कथन सही होंगे। क्या होंगे? पहला भी सही होगा, दूसरा भी सही होगा और तीसरा भी बिल्कुल सही होगा।
अगर देखिए इनका सही दिशा में उपयोग किया जाए अनुवांशिक परिवर्तन का तो ठीक है। आप देखिए कि एक समय अल्ट्रासाउंड इस तरह के जो भी तकनीक आई हुई थी, इसका उपयोग इसलिए आया हुआ था कि आप सोचिए कि अगर बीमारी या कोई इस तरह का रोग है अंदर हमारे पेट के अंदर या शरीर के किसी और भाग में, तो उसका हम लोग आसानी से फ़ोटो लेकर एक तरह से पता लगा सकें। लेकिन आपने देखा है इसका उपयोग दुरुपयोग किया जाने लगा। इसका ये पता लगाने में उपयोग किया जाने लगा कि बेटा है गर्भ में या बेटी है। अगर बेटा है तो ठीक है, बेटी है तो उसे वहीं मार दीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए चिंता का कारण भी बना रहता है। डी क्लोनिंग की बात हुई थी, आप देखिए एक तरह से फोटोकॉपी बनाने की, मान लीजिए कि आपके जैसा ही या मेरे जैसा ही क्लोनिंग के द्वारा कोई व्यक्ति बनाया जा सकता है, या जन्म मतलब आप सोचिए कि संशोधन करके, आप सोचिए ये भी चिंता, ये भी मानव पर रोक भी लगा दी गई। डॉली भेड़िए, भेड़ के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतालीस, क्या कह रहा है, भारत में न्यूमोकोकल संयुग्मी वैक्सीन के उपयोग का क्या महत्व है। एक कह रहा है कि ये वैक्सीन निमोनिया और साथ ही तनिका शोध और सेप्सिस के विरुद्ध प्रभावी है। दूसरा कह रहा है उन प्रतिजीवियों पर निर्भरता कम की जा सकती है और औषध प्रतिरोधी जीवाणुओं के विरुद्ध प्रभावी नहीं है। और तीसरा कह रहा है इन वैक्सीन के कोई गौण प्रभाव नहीं है और ना ही ये वैक्सीन कोई प्रतियोजिता और संबंधी अभिक्रियाएं करती है। इनमें तीनों में से सही कोड का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है। तो इसमें क्या रहेगा आपका, तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका बिल्कुल कथन सही कह रहा है, दूसरा भी ठीक कह रहा है, तीसरा आपका लेकिन गलत कह रहा है। तीसरा क्यों गलत है, क्योंकि आपको बता दूं कि pneumococcal polysaccharide vaccine P V P P V भी कहते हैं, इसके हल्के दुष्प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। दो साल से अधिक उम्र के वयस्कों और बच्चों के दिए जाने पर वाले न्यूमोकोकल वैक्सीन के संस्करण में कुछ शामिल है। एक इसमें आप देखेंगे हल्का थोड़ा दर्द, कठोरता थोड़ा बढ़ा तापमान में, एलर्जी, दुर्लभ, इस तरह की कुछ प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है। इसमें बी ऑप्शन आपका ठीक था, एक और दो तो ठीक था, लेकिन तीसरा आपका बिल्कुल गलत था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियालीस, क्या कह रहा है, इनका कहना है कि भारत में पब्लिक की पब्लिक की इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर पदबंध किसके प्रसंग में प्रयुक्त किया जाता है।
ए ऑप्शन कह रहा है आपसे कि डिजिटल डिजिटल सिक्योरिटी आधारभूत संरचना, यानी कि डिजिटल सुरक्षा आधारभूत संरचना। बी कह रहा है खाद्य सुरक्षा आधारभूत संरचना। सी कह रहा है स्वास्थ्य देखभाल और शिक्षा आधारभूत संरचना। और डी कह रहा है दूरसंचार और परिवहन आधारभूत संरचना। तो इसमें आप देखेंगे डिजिटल सुरक्षा आधारभूत संरचना, पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि पीकेआई डिजिटल दुनिया में उपयोगकर्ताओं और उपकरणों को प्रमाणित करने वाली एक तकनीक है। ठीक है, तो इसमें आप लोग ये ऑप्शन ठीक रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतालीस, निम्नलिखित कथनों में से कौन से पादप और प्राणी कोशिकाओं के बीच समान अंतर के बारे में सही है? समान अंतर के बारे में सही है। एक कह रहा है कि पादप कोशिकाओं में सेलुलोज कोशिका भीता हो, भित्तियाँ होती हैं जबकि प्राणी कोशिकाओं में वे नहीं होती हैं। दूसरा कह रहा है पादप कोशिकाओं में प्ले, प्लाज्मा या प्लाज्मा झिल्ली नहीं होती है जबकि इसके विपरीत प्राणी कोशिकाओं में वे होती हैं। तीसरा कह रहा है कि परिपक्व पादप कोशिकाओं में एक बेहद रसधानी होती है जबकि प्राणी कोशिकाओं में अनेक छोटी रसधानियाँ होती हैं। इन तीनों में से आपको सही चुनना है, सही देखना है, क्या करना है, सही कथन चुनना है। तो इसमें आप लोग पढ़ोगे उसके बाद जानोगे। तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका पहला कथन ठीक रहेगा, दूसरा गलत है और तीसरा सही है। अब दूसरा गलत क्यों है? कोशिकाएं एक जीवित जीव की मूल इकाई होती हैं जहां सभी जीवन प्रक्रियाएं होती हैं। जंतु कोशिकाएं और पादप कोशिकाएं एक नाभिक ना कोशिका द्रव माइटोकॉन्ड्रिया और एक कोशिका झिल्ली के सामान्य घटकों को साझा करती है। पादप कोशिकाओं में तीन अतिरिक्त घटक होते हैं, एक तो आप देखते हैं रिक्तिका, एक आप देखते हैं क्लोरोप्लास्ट और एक आप कोशिका भित्ति भी देखते हैं। ठीक है, तो इसे आप लोग याद रखिए, एक और तीन यानी कि इसमें एक तीन यानी कि सी ऑप्शन ठीक रहेगा आपका। क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तालीस, क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन से कारक बेंजीन प्रदूषण उत्पन्न करते हैं? स्वचालित वाहन द्वारा निष्कासित पदार्थ, तंबाकू का धुआं, लकड़ी का जलना, रोगन किए गए लकड़ी के फर्नीचर का उपयोग, या पांच कह रहे हैं पॉलीयूरेथेन से निर्मित उत्पादों का उपयोग। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके आप सही आंसर चुनना है आपको। तो याद रखिए इसमें आपके पांच पांचों बिल्कुल सही हैं, पांचों बिल्कुल इसमें शामिल होंगे, यानी कि डी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। बेंजीन प्रदूषण की बात हो रही है। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने उनचास, यदि निकट भविष्य में दूसरा वैश्विक वित्तीय संकट होता है तो निम्नलिखित में से कौन सी कार्य नीतियाँ कार्य या फिर नीतियाँ भारत को सबसे अधिक संभावना के साथ कुछ उन्मुक्ति प्रदान कर सकती हैं? एक कह रहा है अल्पकालिक विदेशी ऋणों पर निर्भर न रहना, दूसरा कह रहा है कुछ और विदेशी बैंकों को प्रारंभ करना, तीसरा कह रहा है पूंजी खाते में पूर्ण परिवर्तनीयता को बनाए रखना। और नीचे इन तीनों में से आपको सही कोड का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है, यानी कि तीनों को पढ़ना है और इसमें इसमें फिर सही चुनना है। तो इसमें आप देखेंगे केवल एक सही होगा।
केवल एक सही होगा, दो और तीन बिल्कुल गलत होगा। अब दूसरा और तीसरा गलत क्यों होगा? क्योंकि आप देखेंगे इससे कुछ विदेश और विदेशी बैंकों को प्रारंभ करने से क्या होगा, विदेशी धन के लिए भारत के जोखिम में और वृद्धि होगी। वास्तव वास्तव में इससे क्या होगा कि वित्तीय संकट और बढ़ सकता है। और अगर पूंजी खाते में पूर्ण परिवर्तना को बनाए रखने की बात हो तो पूर्ण सीएससी का अर्थ होता है कि चालू और पूंजी खाता लेन देन जैसे कि अल्पकालिक और दीर्घकालिक ऋण दोनों के लिए देश से बाहर मुद्रा की मुक्त आवाजाही रहे। यह केवल भारत को इस तरह के संकट के प्रति अधिक संवेदनशील बनाएगा। इसलिए आप देखेंगे तीसरा भी गलत है, यानी कि केवल इसमें एक ऑप्शन ठीक रहेगा। ठीक है, ए ऑप्शन। क्वेश्चन है हमारे सामने पचास, क्या कह रहे हैं, यदि आप अपने बैंक के मांग जमा खाते से एक कितना एक लाख की नगद राशि निकालते हैं तो अर्थव्यवस्था में तत्कालिक रूप से मुद्रा की समग्र पूर्ति पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। ए कह रहा है मुद्रा की समग्र पूर्ति में एक लाख की कमी हो जाएगी, बी कह रहा है मुद्रा की समग्र पूर्ति में एक लाख की वृद्धि हो जाएगी, सी कह रहा है मुद्रा की समग्र पूर्ति में एक लाख से अधिक की वृद्धि होगी, और डी कह रहा है मुद्रा की समग्र पूर्ति अपरिवर्तित रहेगी। तो बताइए इसमें क्या करोगे? तो इसमें आप लोग याद रखेंगे कि मुद्रा की समग्र पूर्ति अपरिवर्तित रहेगी, क्योंकि मुद्रा आपूर्ति में जनता के पास नकदी मुद्रा और मांग जमा दोनों शामिल होते हैं, और मांग जमा से नकद निकालना ही से जनता के पास रखता है। ठीक है, इसमें डी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। क्या रहेगा? D option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यावन। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, इनका कहना है कि भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी उसकी प्रमुख विशेषता मानी जाती है। और इसके बारे में एफडीआई के बारे में काफ़ी आप लोग सुनते भी रहते होंगे, ये हमेशा चर्चा में बना रहता है। तो इसमें पहला ऑप्शन कह रहा है मूलतः किसी सूचीबद्ध कंपनी में पूंजीगत साधनों द्वारा किया जाने वाला निवेश है। बी कह रहा है मुख्य यह मुख्यतः ऋण सृजित न करने वाला पूंजी प्रवाह है। और सी कह रहा है यह ऐसा निवेश है जिसमें ऋण समाशोधन अपेक्षित होता है। और डी कह रहा है यह विदेशी संस्थागत निवेशकों द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों में किया जाने वाला निवेश है। तो इसमें बताइए क्या करोगे, कुछ कर पाओगे? तो इसे याद रखिए, इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। बी ऑप्शन कैसा रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा। आपको बता दूं, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की बात करें तो इसे आप लोग साधारण शब्दों में समझिए। मान लीजिए आप हो, आप हो, आप किसी देश में निवेश करने जा रहे हैं तो दो तरीके होते हैं आपके पास। आप कुछ ऐसा यहाँ से पैसा लेकर आप दूसरे देश में जाएंगे, कुछ कंपनी वहाँ एक खड़ी करेंगे तो याद रखिए एफडीआई दो तरह से जाती है। एक तो आप देखते हैं ग्रीन फील्ड निवेश, जिसमें आप देखेंगे एक यहाँ से आप जाओगे और एक नई कंपनी स्थापित कर लोगे वहाँ जाकर। एक दूसरा तरीका होता है पोर्टफोलियो निवेश, और इसके तहत आप लोग क्या कर, करेंगे, यहाँ से जाएंगे आप लोग और किसी कंपनी में, वहीं की कंपनी में आप लोग उसके शेयर खरीद लेंगे। यानी कि आप देखिए कि उसके स्वामित्व वाले विदेशी कंपनी का आप अपने अंडर में ले लेंगे। तो दो तरीके का रहता है, ठीक है। और ये काफ़ी विवाद भी बना रहता है इस पर। और आप देखते हैं कि हमारे यहाँ रिपोर्टें आती रहती हैं कि इस बार इतना निवेश आया हुआ है एफडीआई के थ्रू। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बावन, क्या कह रहा है? वर्तमान में भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? पहला कथन कह रहा है भारत के माल का निर्यात माल के आयात से कम है। दूसरा कह रहा है भारत के लोहे व इस्पात, रसायनों, उर्वरकों और मशीनों के आयात में हाल के वर्षों में कमी आई है। और तीसरा कह रहा है भारत की सेवाओं का निर्यात सेवाओं के आयात से अधिक है। और चार कह रहा है भारत को कुल मिलाकर व्यापार चालू खाते का घाटा हो रहा है। और मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत भी आप, आप लोगों ने इकोनॉमी पढ़ी होगी तो इसका आंसर आप लोग बेहतर दे पाएंगे। पहला ऑप्शन आप लोग बिल्कुल सही लगाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको बता दूं कि आप मान लीजिए भारत के माल का निर्यात माल के आयात से कम है, यानी कहने का मतलब ये है कि हम बेच तो रहे हैं दस रुपये की और खरीद रहे हैं बीस रुपये की चीज़, तो वही हाल भारत का भी है, ठीक है। हम लोग जो बाहर भेज रहे हैं, बेच रहे हैं, उससे ज़्यादा हम लोग खरीद भी रहे हैं, ठीक है। और इसमें अगर दूसरे की बात करें तो भारत के लोहे व इस्पात, रसायनों, उर्वरकों और मशीनों के आयात में हाल के वर्षों में कमी की बजाय बढ़ोतरी देखी गई है, और इसलिए आप देखेंगे ये कथन बिल्कुल गलत होगा। भारत की सेवाओं का निर्यात सेवाओं के आयात से अधिक है, ये बिल्कुल सही है। भारत को कुल मिलाकर व्यापार चालू खाते का घाटा हो रहा है, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि एक तीन चार कथन आपका सही रहेगा और आपको सही चुनना था, तो इसमें आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। डी ऑप्शन कैसा रहेगा? ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरपन, ये क्या कह रहा है? कभी-कभी समाचारों में पाया जाने वाला पद वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट निम्नलिखित में से किस एक पदार्थ की श्रेणी से संबंधित है? कच्चे तेल की, बहुमूल्य धातु की, दुर्लभ मृदा तत्वों की या ये फिर यूरेनियम की। तो याद रखिए इसमें आपका कच्चे तेल की ए ऑप्शन ठीक रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने चौवन, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से या कौन सा गैर वित्तीय ऋण में सम्मिलित है? एक कह रहा है परिवारों का बकाया गृह ऋण, दूसरा कह रहा है क्रेडिट कार्डों पर बकाया राशि, और तीसरा कह रहा है राजकोष बिल। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए इसमें आपके तीनों बिल्कुल सही है, तीनों आपके गैर वित्तीय ऋण में सम्मिलित होते हैं। ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन ठीक रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचपन। क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत में क्यों कुछ परमाणु रिएक्टर आई ए ई ए सुरक्षा उपायों के अधीन रखे जाते हैं जबकि अन्य इस सुरक्षा के अधीन नहीं रखे जाते हैं। तो इसमें पहला कथन आपसे क्या कह रहा है? इसमें पहला ऑप्शन क्या कह रहा है? पहला ऑप्शन कह रहा है कुछ यूरे, यूरेनियम का प्रयोग करते हैं और अन्य थोरियम का। बी कह रहा है कुछ आयातित यूरेनियम का प्रयोग करते हैं और कुछ अन्य घरेलू आपूर्ति का। और सी कह रहा है कुछ विदेशी उद्यमों द्वारा संचालित होते हैं और अन्य घरेलू उद्यमों द्वारा। और डी कह रहा है कुछ सरकारी स्वामित्व वाले होते हैं और अन्य निजी स्वामित्व वाले। तो याद रखिए इसमें आपका बी ऑप्शन ठीक रहेगा, कुछ आयातित यूरेनियम का प्रयोग करते हैं और अन्य घरेलू आपूर्ति का। इसमें एक संगठन आपका देखने को मिलेगा, यहाँ उल्लेख किया गया है ए आई ए ई ए के बारे में। इसे आप लोग इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी भी कहते हैं। और आप सभी को मालूम होगा कि इसकी स्थापना उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर कहाँ देखने को मिलेगा? वियना, ऑस्ट्रेलिया में। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रेलिया है। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छप्पन। क्या कह रहा है? ये कह रहा है व्यापार संबंधी निवेश उपायों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? बताइए। इसमें तीन कथन आपको दे गए हैं और इन तीनों में से आप लोग क्या चुनोगे, कुछ चुन पाओगे या नहीं? तो इसमें पहला कथन कह रहा है आपसे, विदेशी निवेशकों द्वारा किए जाने वाले आयात पर परिणा परिमाणात्मक निर्बंधन सिद्ध होते हैं। और दूसरा कह रहा है ये वस्तुओं और सेवाओं दोनों के व्यापार से संबंधित निवेश उपायों पर लागू होते हैं। और तीसरा कह रहा है यह विदेशी निवेश के नियमन में से संबंधित नहीं है। और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तीनों को पहले अच्छी तरह से पढ़ना है, उसके बाद आप लोगों को सही उत्तर बताना है। तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका पहला कथन बिल्कुल सही है, उसके बाद देखेंगे आप लोग कि दूसरा बिल्कुल गलत है और एक तीसरा ठीक है। दूसरा अब आप कहोगे कि दूसरा गलत क्यों है? क्योंकि इस समझौते की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद एक में परिभाषित किया गया है, ट्रेम्स की अनुच्छेद एक में, जिसमें कहा गया कि समझौता केवल माल के व्यापार से संबंधित निवेश उपायों पर ही लागू होगा। ठीक है, सेवाओं पर लागू नहीं होगा। ये आप लोग जरूर याद रखिए। और इसीलिए आप देख रहे हैं कि दूसरा कथन गलत भी है। तो इसमें सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? अगला क्वेश्चन है हमारे सामने संतावन, छप्पन के बाद संतावन ही तो आएगा। तो इसमें कह रहा है कि आरबीआई, आरबीआई प्रसारवादी मौद्रिक नीति का अनुसरण करने का निर्णय लेता है तो वह निम्नलिखित में से क्या नहीं करेगा। पहला कह रहा है कि वैधानिक तरलता अनुपात को घटाकर उसे अनुकूलित करना, दूसरा कह रहा है सीमांत स्थायी सुविधा दर को बढ़ाना, और तीसरा कह रहा है बैंक दर को घटाना तथा रेपो दर को भी घटाना। और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। क्या करना है? सही उत्तर चुनना है। तो आपको बता दूं इसमें पहला कथन बिल्कुल गलत है और इसमें दूसरा बिल्कुल ठीक रहेगा और तीसरा बिल्कुल गलत रहेगा, यानी कि बी ऑप्शन रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन रहेगा। जो कम एसएलआर होता है ना, बैंकों को उधार देने के लिए अधिक जगह देता है, ठीक है, इसलिए आप देखेंगे पहला कथन गलत रहेगा। आरबीआई के बारे में भी जान लीजिए, कहीं आप लोग आरबीआई के बारे में बात ना करने लगे। हमारी केंद्रीय बैंक भी है, मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में भी आप लोग पढ़ते रहते होंगे। तो आरबीआई की स्थापना के बारे में कई बार बता चुका हूँ, फिर भी सुन लीजिए एक बार। इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 में हुई थी कोलकाता में, और अभी आप इसका हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगा। कहाँ? मुंबई में। मॉनेटरी पॉलिसी की बात करें अगर आपसे, क्योंकि इससे क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है, किससे? मॉनेटरी पॉलिसी से। इसे आप लोग क्या कहते हैं? मौद्रिक नीति भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मौद्रिक नीति भी कहते हैं। इसके बारे में कुछ पॉइंट तो आप लोगों को मुझे लगता है कि याद रखना चाहिए। भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति के बारे में भी पढ़ते होंगे, और ये आपकी रेपो रेट हो, इनमें बदलाव करने की बात करती रहती है, ठीक है। तो आरबीआई की जो मौद्रिक नीति समिति है, ये भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत स्थापित एक सांविधिक निकाय है, ठीक है, सांविधिक निकाय है। क्या है? सांविधिक निकाय है। और इसमें यहाँ पे याद रखिए कि छह मेंबर होते हैं, तीन तो आपकी सरकार की तरफ से होते हैं और तीन आपके आरबीआई की तरफ से होते हैं। और आपको बता दूं कि इसमें आरबीआई की अगर हम बात करें तो आरबीआई के जो गवर्नर होते हैं ना, और इस समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं।
और तीन तो आपके आरबीआई के हो गए, तीन के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? केंद्रीय बैंक करता है। और इस समिति में आप देखेंगे निर्णय जो भी लिया जाता है वो बहुमत के आधार पर लिया जाता है। अगर आप देखें समान मत हुए तो ऐसे में आप देखिए कि रिजर्व बैंक के पास अपना निर्णायक मत होता है, वो जिसकी तरफ जाएगा उसकी ही एक तरह से आप कहिए कि जीत समझ ली जाती है। तो इनके बारे में याद रख सकते हैं। तो इसमें केवल दूसरा कथन ठीक था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, अंठावन क्या कह रहा है? उन्नीस सौ इक्यानवे की आर्थिक उदारीकरण के बाद की भारतीय अर्थव्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है, शहरी क्षेत्रों में श्रमिक की उत्पादकता में वृद्धि हुई जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में इसमें कमी देखी गई। दूसरा कह रहा है कार्यबल में ग्रामीण क्षेत्रों की प्रतिशत हिस्सेदारी में सतत वृद्धि हुई है। तीसरा कह रहा है ग्रामीण क्षेत्रों में गैर कृषि अर्थव्यवस्था में वृद्धि हुई है। और चार कह रहा है ग्रामीण रोजगार की वृद्धि दर में कमी आई है। इन चारों कथनों को पढ़ना है, उसके बाद आपको उपयुक्त कथनों में से सही कथन का चुनाव करना है। क्या करना है? सही कथनों का चुनाव करना है। तो इसमें आप लोग किस तरह से चुनाव करोगे? तो पहला कथन तो इसमें बिल्कुल गलत है। क्या है? बिल्कुल गलत है। और एक तो आप देखेंगे इसमें दूसरा भी गलत है। क्या है? दूसरा भी गलत होगा। तीन और चार ये बिल्कुल ठीक है। तीन और चार क्या होगा? बिल्कुल ठीक होगा। देखिए दोनों क्षेत्रों में आप देखें, शहरी क्षेत्र हो या ग्रामीण क्षेत्र हो, इनमें गिरावट देखी गई थी, लेकिन आप देख सकते हैं कौन में दोनों में के बीच असमानता अधिक थी। लेकिन और वहीं अगर आप देखेंगे कार्यबल में ग्रामीण क्षेत्रों की प्रतिशत हिस्सेदारी में सतत वृद्धि हुई, तो ऐसा भी नहीं था। तो इसलिए आप देखेंगे पहला और दूसरा कथन बिल्कुल गलत रहेगा, लेकिन तीन और चार ठीक रहेगा आपका।
इसमें भी कमी देखी गई थी और इसीलिए आप देख रहे हैं कि पहला और दूसरा कथन गलत बताया जा रहा है, तीन और चार ठीक रहेगा। एक बात और आपको बता दूं यहाँ कि आप लोग जब इकोनॉमी भी पढ़ा करिएगा तो उसे भी आप लोग बड़े ध्यान से पढ़ा करिएगा, बड़े बारीकी से क्वेश्चंस पूछ लेता है और इसीलिए कहते हैं कि NCERT ज़रूर पढ़िएगा आप लोग, अगर आप लोग सही में तैयारी कर रहे हैं। और फिर आपकी मर्जी, उसमें क्या कौन क्या कर सकता है, रोक थोड़ी सकता है आपको कोई, क्या कर सकता है, रोक थोड़ी सकता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनसठ, क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है कि कृषि क्षेत्र को अल्पकालीन साख परिदान करने के संदर्भ में जिला केंद्रीय सहकारी बैंक अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों एवं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की तुलना में अधिक ऋण देती है। दूसरा कह रहा है कि डीसीसीबी का एक सबसे प्रमुख कार्य प्राथमिक कृषि साख समितियों को निधि उपलब्ध कराता, कराना है। इन दोनों कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है, सही कथन चुनना है। केंद्रीय सहकारी बैंक के बारे में बात कर रहा है, तो इसमें आप देखेंगे पहला कथन आपका बिल्कुल गलत लगेगा। गलत क्या लगेगा, है सी लगेगा, लेकिन दूसरा कथन ठीक रहेगा इसमें। पहला गलत है, दूसरा ठीक है। अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों ने कृषि और समृद्ध ऋण में प्रमुख हिस्सेदारी अठहत्तर से अस्सी परसेंट का योगदान दिया है, समझ रहे हैं। और सहकारी संस्थाएं कृषि ऋण देने में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाती है। सहकारी बैंकों की बात करें, संस्थानों की, तो इनका हिस्सा आप देखेंगे आपको पंद्रह से सोलह परसेंट देखने को मिलेगा। और आरबीआई की बात करें तो कृषि ऋण में इसका पाँच परसेंट तक योगदान देखने को मिलेगा। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे, दूसरा कथन ठीक रहेगा इसमें, दूसरा कथन क्या रहेगा, ठीक रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने साठ, क्या कह रहा है, ये कह रहा है भारत में किसी व्यक्ति भारत में किसी व्यक्ति के साइबर बीमा कराने पर निधि की हानि की भरपाई एवं अन्य लाभों के अतिरिक्त सामान्यतः निम्नलिखित में से कौन कौन से लाभ दिए जाते हैं? तो इसमें पहला कथन कह रहा है कि यदि कोई मेलवेयर कंप्यूटर तक उसकी पहुंच बाधित कर देता है तो कंप्यूटर प्रणाली को पुनः प्रचालित करने में लगने वाली लागत। दूसरा कह रहा है यदि यह प्रमाणित हो जाता है कि किसी शरारती तत्व द्वारा जानबूझकर कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाया गया है तो नई कंप्यूटर की लागत। और तीसरा कह रहा है यदि साइबर बलात्ग्रहण होता है तो इस हानि को न्यूनतम करने के लिए विशेष पर विशेषज्ञ परामर्शदाता की सेवाएं लेने पर लगने वाली लागत। और चार कह रहे हैं यदि कोई तीसरा पक्ष मुकदमा दायर करता है तो न्यायालय में बचाव करने में लगने वाली लागत। तो बताइए कौन कौन से लाभ मिल सक दिए जाते हैं? तो इसमें आप देखेंगे एक तो पहला लाभ दिया जाएगा, दूसरा नहीं दिया जाएगा, लेकिन तीसरा और चौथा भी दिया जाएगा। अब आप कहोगे कि दूसरा क्यों नहीं दिया जाएगा, दूसरा भी दे देना चाहिए। तो आपको बता दूं कि दूसरे को छोड़कर बाकी तो दे दिए जाएंगे। एक अलग हार्डवेयर सामान्य बीमा पॉलिसी में कवर किया जाना चाहिए। साइबर बीमा केवल ई बर्बरता को कवर करता है, ठीक है। तो इसमें आप लोग नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही ही चुनना था। एक तो आपको इतना तो आप लोगों को अंदाजा भी हो गया, यानी कि आप लोग क्या बी ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकसठ। इनका क्या कहना है इकसठ का? इनका कहना है आपसे भारत में निम्नलिखित में से किन्हें कृषि में सार्वजनिक निवेश माना जा सकता है? कृषि में सार्वजनिक निवेश माना जा सकता है। तो इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है सभी फसलों के कृषि उत्पादों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित करना। बी कह रहा है, दूसरा कह रहा है कि प्राथमिक कृषि साख समितियों का कंप्यूटरीकरण करना। और तीसरा कह रहा है सामाजिक पूंजी विकास। चार कह रहा है कृषकों को निःशुल्क बिजली की आपूर्ति। और पांच कह रहा है बैंकिंग प्रणाली द्वारा कृषि ऋण की माफी। और छठवां कह रहा है सरकारों द्वारा शीतागार सुविधाओं को स्थापित करना। तो बताइए इसमें से क्या करोगे? कृषि सार्वजनिक निवेश माना जाएगा। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके आपको सही उत्तर भी चुनना है। क्या करना है? सही उत्तर भी चुनना है।
तो इसमें याद रखिए आप लोग, दो को, एक को तो शामिल नहीं किया जाएगा, दो को शामिल किया जाएगा, तीन को भी शामिल किया जाएगा, चार को शामिल नहीं किया जाएगा, पाँच को भी शामिल नहीं करेंगे और छठवें को शामिल करेंगे। यानी कि दो तीन छः को शामिल करेंगे और एक चार पाँच को शामिल नहीं करेंगे। जो ये सभी देख रहे हैं, सभी फसलों के कृषि उत्पादों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित करना या फिर कृषकों को निःशुल्क बिजली की आपूर्ति दिलाना, ये सभी सब्सिडियां हैं एक तरह से। और आप देखेंगे पांच बैंकिंग प्रणाली द्वारा कृषि ऋण की माफी, ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि आप एक प्रत्यक्ष सहायता होती है, एक तरह से रियायत होती है, ना कि निवेश। ठीक है, तो इसमें आप लोग देखेंगे दो तीन और छः निवेश हैं, बाकी आपकी कुछ सब्सिडियां भी हैं इसमें और कुछ रियायतें, अप्रत्यक्ष मदद भी कह देते हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बासठ, क्या कह रहा है? भारत में फर्म के ब्याज व्याप्ति अनुपात पद का क्या महत्व है? तो इसमें पहला ऑप्शन एक कथन कह रहा है कि यह उस फर्म जिसे बैंक ऋण देने जा रहा है कि वर्तमान जोखिम को समझने में मदद करता है। दूसरा कह रहा है यह उस फर्म जिसे बैंक ऋण देने जा रहा है कि आने वाले जोखिम के मूल्यांकन में मदद करता है। और तीसरा कह रहा है उधार लेने वाली फर्म का ब्याज व्याप्ति अनुपात जितना अधिक होगा उसका ऋण समाशोधन क्षमता उतनी ही खराब होगी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। सबसे पहले तो इन तीन को पढ़ना होगा ना, तो इसमें आप देखेंगे पहला आपका ठीक रहेगा, दूसरा भी ठीक रहेगा, लेकिन तीसरा आपका गलत रहेगा। एक और दो ठीक लगाओगे आप लोग इसमें, तो क्या लगाओगे? ए ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ, क्या कह रहा है? हाल के बीते दिनों में निम्नलिखित में से कौन से कारक, कौन सी नीतियां भारत में चावल के मूल्य को प्रभावित कर रही थी? न्यूनतम समर्थन मूल्य, सरकार द्वारा व्यापार करना, तीसरा कह रहा है सरकार द्वारा भंडारण करना, और चार कह रहा है उपभोक्ता सहायकियां यानी कि सब्सिडीज। नीचे दी गए कोड का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए इसमें चारों आपके शामिल हैं। क्या है? चारों आपके, इस चारों भारत में चावल के मूल्य को प्रभावित कर रही थी। ठीक है, इसमें आपका डी ऑप्शन ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंसठ, क्या कह रहा है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है कि पिछले दशक में भारत श्रीलंका व्यापार के मूल्य में सतत वृद्धि हुई है। दूसरा कह रहा है भारत और बांग्लादेश के बीच होने वाले व्यापार में कपड़े और कपड़े से बनी चीज़ों का व्यापार प्रमुख है। तीसरा कह रहा है पिछले पाँच वर्षों में दक्षिण एशिया में भारत के व्यापार का सबसे बड़ा भागीदार नेपाल रहा है। और उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही, इन तीनों कथनों को आपको पढ़ना है, फिर बताना है आपको कि आखिर सही कौन सा है। तो इसमें आप देखेंगे कि पहला बिल्कुल गलत होगा आपका, क्या है, पहला बिल्कुल गलत होगा, दूसरा ठीक होगा और एक अब तीसरा भी बिल्कुल गलत होगा। अब आप कहोगे कि पहला और तीसरा गलत क्यों है, तो आपको बता दूं ये पिछले दशक में भारत श्रीलंका के व्यापार के में मूल्य में सतत वृद्धि नहीं हुई है बल्कि कमी हुई है, इसलिए आप देखेंगे इसमें पहला कथन ठीक गलत रहेगा। वहीं अगर हम लोग दक्षिण एशिया में भारत के व्यापार के सबसे बड़े भागीदार नेपाल की नहीं रहा है, जबकि इसमें आप देखेंगे तो बांग्लादेश दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी भागीदार रहा है। कौन सा? बांग्लादेश। और बांग्लादेश आप देख रहे हैं कि हमारा पड़ोस, हमारा क्या है, पड़ोसी है। पड़ोसी को आप लोग भूल सकते हैं, वैसे नेपाल भी पड़ोसी है, लेकिन बांग्लादेश से हमारा व्यापार कुछ ज़्यादा ही रहा है। तो इसमें आप लोग देखेंगे दूसरा कथन केवल सही था। एक करंट से भी जुड़ जाता है, इकोनॉमी से भी जुड़ जाता है। और बांग्लादेश से आप देखेंगे तो उस समय सात दशमलव छः बिलियन अमेरिकी डॉलर का व्यापार रहा था, और इस अगर हम लोग नेपाल से बात करें तो छः दशमलव आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर का रहा था। ये दो हज़ार अठारह की लगभग बात हो रही है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंसठ, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि निम्नलिखित में से किस समूह के सभी चारों देश जी ट्वेंटी के सदस्य हैं। जी ट्वेंटी के बारे में पढ़े हो? बताया भी था एक बार जी ट्वेंटी के बारे में। अगर आप सभी क्लासों को देखते रहते हैं तो आप लोग बहुत कुछ जान भी चुके होंगे। जी ट्वेंटी की आपको बता दूं कि इसमें छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना हुई थी और उस समय ग्रुप सेवन हुआ करता था। तो इसमें पहला कह रहा है अर्जेंटीना, अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की। बी कह रहा है Australia, Canada, Malaysia, New Zealand. C कह रहा है ब्राजील, ईरान, सऊदी अरब, वियतनाम। और डी कह रहा है इंडोनेशिया, जापान, सिंगापुर, दक्षिण कोरिया। तो याद रखिए इसमें आपका ए ऑप्शन ठीक रहेगा, अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका और तुर्की। तो क्या लगाओगे, ए ऑप्शन ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासठ, और इसके बारे में तो आप लोग जानते होंगे, किसान अगर किसानी से जुड़े रहे होंगे या किसान परिवार से संबंध रखते होंगे तो ज़रूर आप लोगों को मालूम होगा, और वैसे भी मालूम होना चाहिए। किसान क्रेडिट कार्ड योजना के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन किन उद्देश्यों के लिए कृषकों यानी कि किसानों को अल्पकालिक अल्पकालीन ऋण समर्थन उपलब्ध कराया जाता है? पहला कथन कह रहा है फार्म परिसंपत्तियों के रखरखाव हेतु कार्यशील पूंजी के लिए। दूसरा कह रहा है कि कंबाइंड कटाई मशीनों, ट्रैक्टरों, मिनी टैंकों के क्रय के लिए। और तीन कह रहा है फार्म परिवारों के उपभोग आवश्यकताओं के लिए। चार कह रहा है फसल कटाई के बाद के खर्चों के लिए। और पांच कह रहा है इसमें परिवारों के लिए घर निर्माण और गांव में शीतागार सुविधाओं की स्थापना के लिए। तो बताइए इसमें कितने हैं आपके? छः कथन, पांच कथन दिए गए, आप समझ रहे हैं पांच में कौन कौन शामिल हैं किसान क्रेडिट कार्ड। तो इसमें आप लोग देखेंगे पहला ठीक है, क्या है पहला कथन तो ठीक है। और इसके बाद आप देखें अगर तो किसान क्रेडिट कार्ड की बात हो रही है, समझ रहे हैं, पहला ठीक है आपका और दूसरा गलत है, तीसरा भी ठीक रहेगा और इसमें आप चार भी ठीक रहेगा, लेकिन पांच भी आपका गलत रहेगा। ठीक है, इसके लिए किसान ऋण, किसान क्रेडिट कार्ड के अंदर आप देखेंगे उद्देश्यों के लिए कृषकों को अल्पकालिक ऋण यानी कि जो एक तरह से लोन दिया जाता है एक तरह से, ठीक है, फसल के बाद का खर्च, उत्पादन विपणन ऋण, किसान परिवारों की खपत आवश्यकताएं, कृषि संपत्ति, कृषि संबंधी कृषि से संबंधित गतिविधियां जैसे डेयरी, पशु, अंतर्देशीय मत्स्य पालन, इन सब के लिए भी, और कृषि और संबंधित गतिविधियों जैसे पंप सेट, स्प्रेयर, डेयरी पशु, इनके लिए भी दिया जाता है। ठीक है, लेकिन आप देखिए combine harvester, tractor, mini tractor की खरीद इसके अंतर्गत नहीं आती है। घर का निर्माण भी आप देखेंगे केसीसी के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसमें आप लोग क्या रखोगे? एक, तीन, चार, यानी कि बी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अगला क्वेश्चन क्या है? सड़सठ, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है। इसके बाद आप देखें कि क्या कह रहा है, खाद्य वस्तुओं का उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में भार उसके थोक मूल्य सूचकांक में दिए गए भार से अधिक है। और दूसरा कह रहा है कि बीपीआई यानी कि आप देखेंगे थोक मूल्य सूचकांक सेवाओं के मूल्य में होने वाले परिवर्तनों को नहीं पकड़ पकड़ता जैसा कि सीपीआई करता है। और तीसरा कह रहा है भारतीय रिजर्व बैंक ने अब मुद्रास्फीति की मुख्य मान हेतु तथा प्रमुख नीतिगत दरों के निर्धारण और परिवर्तन हेतु डब्ल्यूपीआई को अपना लिया है। और इन तीनों कथनों को पढ़ने के बाद आपको सही कथन बताना है। क्या बताना है? सही कथन बताना है। तो कैसे बताओगे, कुछ आइडिया है? तो इसमें आप देखें कि पहला तो आप ठीक कथन ठीक लग रहा है, थोक मूल्य सूचकांक के बारे में पढ़े हो कभी? इसका उपयोग अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि इसका थोक मूल्य सूचकांक का उपयोग थोक स्तर पर वस्तुओं की कीमतों का पता लगाने के लिए किया जाता है। समझ रहे हैं? भारत में थोक मूल्य सूचकांक के आधार पर महंगाई की गणना भी की जाती है, तो ये भी आप लोगों को मालूम होगा। और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में आप देखेंगे यह खुदरा खरीदारी की दृष्टि से मूल्य परिवर्तन को मापता है। और सीपीआई में अगर आप देखेंगे वो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में कि चार प्रकार होते हैं, औद्योगिक श्रमिकों के लिए सीपीआई, कृषि मजदूरों के लिए सीपीआई, ग्रामीण मजदूरों के लिए सीपीआई, और एक सीपीआई होता है ग्रामीण शहरी और संयुक्त एक तरह से। सीपीआई का आधार वर्ष बात करें तो ये 2012 माना जाता है, लेकिन हमें यहाँ देखना है कि इसमें आखिर और आपका जो श्रम रोजगार मंत्रालय ने औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक एक तरह से जारी करता है, इसे जरूर याद रखिएगा। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? तो इसमें एक तो आपका पहला ठीक है, दूसरा भी ठीक है, लेकिन तीसरा आपका बिल्कुल गलत है। ठीक है, तो इसमें यानी कि ए ऑप्शन ठीक रहेगा। ये सब इकोनॉमी में पढ़े होंगे, विस्तार से पढ़े होंगे मुझे लगता है। अगर कोचिंग की होगी तब भी पढ़ाया होगा, और कोचिंग नहीं की है तब भी अगर आपने तैयारी की हो तो NCERT तो पढ़ी होंगी ना, तो उसमें आप लोगों ने कवर किया होगा। खैर छोड़िए, अब हम लोग आगे चलते हैं। अड़सठ क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है। एक तरफ आप देख रहे हैं नदी हो गई और मैं जाकर मिलती है मेकोंग अंडमान सागर, थैक्स आयरिश सागर, वोल्गा कैस्पियन सागर, जम्बेजी हिंद महासागर। और इन चारों को देखकर आपको बताना है कि कौन सही सम्मिलित है।
एक तरह से सही जोड़ी बनी हुई है। तो आप देखेंगे इसमें पहली बिल्कुल गलत है और दूसरा भी गलत है, तीसरा और चार बिल्कुल सही है। वोल्गा नदी एक कैस्पियन सागर में मिलती है और जम्बेजी आपकी हिंद महासागर में मिलती है। लेकिन आप कहोगे कि दोनों बाकी दो नदियां कहाँ मिलती हैं? मेकोंग, मेकोंग नदी के बारे में तो आप लोग सुने भी होंगे, थेक्स के थेम्स के बारे में भी सुन लिए होंगे। मेकोंग नदी की बात करें तो ये विश्व की विश्व की नदियों में से प्रमुख नदियों में से एक है ये, समझ रहे हैं। और इसके मेकांग गंगा सहयोग भी आप लोगों ने सुना होगा कि नहीं सुना है? मेकांग आपकी तिब्बत से शुरू होती है और चीन के यूनान प्रांत, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया में होकर बहती है, समझ रहे हैं। छह देशों से बहकर बहकर जाती है मेकांग नदी और दक्षिण चीन सागर में एक तरह से मिल जाती है। कहाँ? दक्षिण चीन सागर में। तो ये एक में याद रखिएगा इसे पहले आप लोग। और थेम्स नदी की बात करें तो याद रखिए ये भी दुनिया की काफ़ी चर्चित नदी है थेम्स, समझ रहे हैं आप लोग। इसे थेम्स भी कहते हैं और टेम्स में मुझे लगता है कि उसी को आप लोग कहते हैं। जो आप देखते हैं कि इंग्लैंड की एगो प्रमुख नदी है ये, इंग्लैंड में बहती है, लंदन इसी के किनारे बसा हुआ है, समझ रहे हैं। और इंग्लिश चैनल में जाकर ये मिल जाती है। कहाँ? इंग्लिश चैनल में, थेम्स की बात कर रहा हूँ। तो इन सभी नदियों पर को भी पढ़ लिया करिएगा। तो इसमें आपका तीन और चार ठीक रहेगा, यानी कि सी ऑप्शन ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनहत्तर, क्या कह रहा है? ये कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए आप लोग। पहला कथन इसमें कह रहा है कि सभी अनाजों, दालों और तिलहनों का न्यूनतम समर्थन मूल्य पर प्रापन खरीद भारत के किसी भी राज्य केंद्र शासित प्रदेश में असीमित होती है। और दूसरा कह रहा है अनाजों और दालों का एमएसपी किसी भी राज्य केंद्र शासित प्रदेश में उस स्तर पर निर्धारित किया जाता है जिस स्तर पर बाजार मूल्य कभी नहीं पहुंच पाते। और इन दोनों कथनों पर आपको विचार करना है, इसके बाद सही कथन चुनना है।
क्या करना है? सही कथन चुनना है। एक बात और आप लोग देख लीजिएगा, अभी भी आप देख रहे हैं जो किसान आंदोलन चल रहा है, ये भी न्यूनतम समर्थन मूल्य भी एक इसका हिस्सा है कि इस पर एक तरह से गारंटी आनी चाहिए, कानून बनना चाहिए कि इससे कम में जो भी सरकार एक तरह से न्यूनतम समर्थन मूल्य फसल का तय करती है उससे नीचे कोई किसी भी कीमत में नहीं खरीदा जा सकता है। समझ रहे हैं? तो इसमें आप वैसे देखें तो दोनों कथन बिल्कुल गलत रहेंगे आपके, लेकिन आप कहें कि सही क्या रहेगा, क्या ये भी तो है। तो आप देखिए खरीद एक तरह से ओपन एंडेड होती है और यह असीमित नहीं है, क्योंकि हमारा बफर स्टॉक एक तरह से सीमित है। और अगर बाजार मूल्यों की बात करें तो देखिए एमएसपी से ऊपर भी हो सकते हैं, नीचे भी हो सकते हैं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, एमएसपी जो निर्धारित कर दी जाती है वो आपको मिलेगी ही, चाहे आपकी फसल ज़्यादा उत्पादन हो जाए या उसका कम उत्पादन हो जाए। और इसकी अगर हम लोग अवधारणा की बात करें तो ये आप 1965 में लागू हुआ था। एमएसपी की अवधारणा लक्ष्मीकांत झा समिति के बारे में सुने होंगे, तो इसी के तहत आप देखेंगे 1965 में लागू हुआ था। और किसी लागत और मूल्य आयोग की सिफारिशों के आधार पर ही आप देखेंगे एमएसपी की घोषणा होती है। और फसलों की बुआई से पहले ही आप देखते हैं कि इनकी घोषणा हो जाती है कि आप जो भी फसल बोना चाहें बो सकते हैं। और मेरा भी मानना है कि देखिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तो कम से कम होना चाहिए। आप देखिए हमारे किसानों का क्या हाल है। तो इसमें आप देखिए कि डी ऑप्शन रहेगा, क्या रहेगा? डी ऑप्शन, क्योंकि ना तो एक सही था और ना ही दूसरा सही था, दोनों कथन बिल्कुल गलत थे इसमें आपके। इसमें अगला क्वेश्चन है आपका 70। ये क्या कह रहा है? इनका कहना है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आप विचार करिए। इसमें पहला कथन कह रहा है कि वाणिज्यिक पत्र अल्पकालिक कालीन प्रतिभूति रहित वचन पत्र हैं। दूसरा कह रहा है जमा प्रमाण पत्र भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किसी निगम को निर्गत किए जाने वाला दीर्घकालीन प्रपत्र है। और तीसरा कह रहा है कि शीघ्रावधि द्रव्य अंतर बैंक लेन देनों के लिए प्रयुक्त अल्प अवधि का वित्त है। और चार कह रहा है शून्य कूपन बॉन्ड अनुसूचित व्यापारिक बैंकों द्वारा निगमों को निर्गत किए जाने वाले ब्याज सहित अल्पकालीन बॉन्ड है। और नीचे आपसे कह रहा है कि इन चारों को पढ़िए, उसके बाद आप सही उत्तर बताइए कि आखिर इनमें से चार ऑप्शन में से कौन-कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें आप देखेंगे तो आपका एक तो आप देखिए पहला कथन बिल्कुल ठीक कह रहा है, लेकिन दूसरा आपका बिल्कुल गलत है, तीसरा भी ठीक है और चार बिल्कुल गलत है। एक और तीन ठीक है, दो और चार एक गलत है, क्योंकि आप देखेंगे आरबीआई दूसरा इसलिए गलत है क्योंकि आरबीआई निगमों को सीडी जारी नहीं करता है, यानी कि सर जमा प्रमाण पत्र जारी नहीं करता है, ठीक है। और चार गलत इसलिए है, जीरो कूपन बॉन्ड जी सेक, यानी कि जीरो कूपन बॉन्ड जो छूट पर पर जारी किए जाते हैं और बराबर पर भुनाए जाते हैं, ऐसे बॉन्डों पर परिपक्वता से पहले आवधिक अंतराल पर कोई ब्याज भुगतान भी नहीं किया जाता है। तो इसमें आप देखेंगे एक ठीक था और तीन ठीक था, एक तीन ठीक था, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर आप विचार कीजिए। क्या करिए, विचार करिए आप लोग। कैसे करोगे विचार, कुछ पता है? तो इसमें पहले तो आप लोग दिखाई दे रहा होगा आपको सामने परिव्राजक यानी कि परित्यागी व भ्रमणकारी। दूसरा कह रहा है श्रमण, उच्च पद प्राप्त पुजारी, उपासक, बौद्ध धर्म का साधारण अनुगामी। उपयुक्त युग्मों में से कौन सही सम्मिलित है, यानी कि ये आपका इससे जुड़ा हुआ है, ये कह रहा है, इनका कहने का मतलब ये मतलब है, इस शब्द का अर्थ ये है, समझ रहे हैं आप लोग। परिव्राजक का अर्थ परित्यागी या भ्रमणकारी होते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि इसमें पहला ठीक बता रहा है, दूसरा आप देखेंगे गलत है। क्या है, दूसरा गलत है, लेकिन तीसरा ठीक रहेगा। क्या रहेगा, तीसरा ठीक रहेगा। इसमें श्रमण परंपरा की बात करें तो भारत के धर्म गुरु पद को वो से संबंधित है, एक तरह से भारतीय धर्म से संबंधित, समझ रहे हैं। चलिए तो इन्हें भी याद रखते रहा करिएगा।
जो श्रवण आप देखते हैं ना कि ये प्राचीन भारत के तपस्वियों और त्यागियों का उल्लेख करता है, ठीक है। श्रवण की बात करें तो इसमें आप देखेंगे आपका बी ऑप्शन ठीक रहेगा, एक और तीन, तो ये याद रख सकते हैं। इसमें क्या लगाओगे, बी ऑप्शन ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बहत्तर, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारतीय हाथियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें पहला कथन कह रहा है कि हाथियों के समूह का नेतृत्व मादा करती है। दूसरा कह रहा है हाथी की अधिकतम गर्भावधि बाईस माह तक होती है। और तीसरा कह रहा है सामान्य हाथी में चालीस वर्ष की आयु तक ही बच्चे पैदा करने की क्षमता होती है। और चार कह रहा है भारत के राज्यों में हाथियों की सर्वाधिक जीवित संख्या यानी कि केरल में है, सबसे ज़्यादा संख्या कहाँ है? केरल में। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? इन चारों में से आपको सही कथन का चुनाव करना है। तो एक तो आप देखेंगे आपका हाथियों के समूह का नेतृत्व मादा करती है, ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई एक तरह से कंफ्यूज नहीं होना चाहिए आपको। यानी कि कहने का मतलब है कि सबसे इसकी नेता के रूप में आप कह सकते हैं कि हाथियों की नेता कौन होती है? सबसे उम्रदराज जो महिला होती है ना, यानी कि मादा, फीमेल, वही करती है इसका, ठीक है, जो भी झुंड में रहते हैं उनका मार्गदर्शन। और एक तरह से आप कह सकते हैं कि आप देखते हैं ना कि हमारे समाज को पितृसत्तात्मक समाज कहते हैं, लेकिन हाथियों में आप कह सकते हैं कि मातृ सत्तात्मक इनका समाज होता है। समझ रहे हैं कि महिला को जिम्मेदारी दी जाती है। तो इसमें आप देखेंगे पहला ठीक रहेगा। और इसमें आप देखेंगे अगर हाथी की अधिकतम गर्भावधि बाईस माह तक हो सकती है, तो ये ठीक है। देखिए एक मतलब एक तरह से आप देखते हैं कि हम लोगों में नौ माह की होती है, लेकिन हाथियों में आप देखिए कि बारह महीने बाद ही बच्चा आप देखिए एक तरह से जन्म होगा उसका, तो बारह महीने की होती है। और तीसरा कह रहा है सामान्य हाथी में चालीस वर्ष की आयु के तक के ही बच्चे पैदा करने की क्षमता होती है, तो ये आप लोगों को सत्तर वर्ष के देखिए जीता है एक तरह से हाथी, और लगभग पचास साल तक आप देखते हैं कि ये जन्म देता रहता है बच्चों को, इसलिए आप देखिए दूसरा तीसरा आपका गलत है। और भारत के अगर राज्यों में बात करें तो दक्षिण भारत में आप देखेंगे सबसे ज़्यादा हाथी आपको देखने को मिलेंगे कर्नाटक में, उसके बाद आप देखिए कि आपके केरल का नंबर आता है, तो इसमें भी आप देखें चौथा कथन भी गलत होगा, यानी कि ए ऑप्शन इसमें ठीक रहेगा, एक और दो कथन ठीक है। अब आप देखिए हाथियों से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं।
हाथी भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिहत्तर। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षित क्षेत्र कावेरी बेसिन में स्थित है? पहला कह रहा है नागरहोली राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा कह रहा है कह रहा है पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान, और तीसरा कह रहा है सत्यमंगलम बाग आरक्षित क्षेत्र, और चार कह रहा है वायन वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। क्या करना है? सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए इसमें एक तो आपका बिल्कुल सही है और तीसरा भी सही है, चार भी इसमें सम्मिलित है, लेकिन दूसरा आपका नहीं है। दो को छोड़कर सभी आपके देखेंगे कावेरी बेसिन में आपको देखने को मिलेंगे हिस्सा है। पापीकोंडा की बात करें तो 2014 के बाद पोलावरम बांध के निर्माण के बाद गोदावरी बेसिन के पास पूर्व और पश्चिमी गोदावरी जिले के अंदर पूरी तरह से बना हुआ है। इसमें आपका सी ऑप्शन ठीक रहेगा। क्या रहेगा? सी ऑप्शन ठीक रहेगा आपका। चलिए इसमें एक तीन चार यानी कि सी ऑप्शन। अगला है हमारे सामने क्वेश्चन चौहत्तर। क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत की जैव विविधता के संदर्भ में सीलोन फॉग माउथ, कॉपर स्मिथ का बारबेट, ग्रे चैंड मिनीवेट और राइट थ्रोटेड रेड स्टार्ट, ये क्या है सब? ये शब्द आप देख रहे हैं, ये मतलब आखिर है क्या? पक्षी, प्राइमेट, सरीसृप, उभयचर। याद रखिए पक्षी हैं सब। अब हमने आपने तो इनके नाम भी नहीं सुने होंगे, समझ रहे हैं? तो आप समझिए कि पक्षी भी इस तरह तरह के होते हैं। चलिए खैर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचान पचहत्तर। भारतीय अनूप मृग यानी कि बारहसिंगा की उस उपजाति जो पक्की भूमि पर फलती फूलती है और केवल घास भक्षी है, के संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन से संरक्षित क्षेत्र प्रसिद्ध हैं? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान, मुदुमलाई वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर आपका ताल छप्पर वन्यजीव अभ्यारण्य। तो बताइए, इसमें आप देखेंगे कान्हा राष्ट्रीय उद्यान की बात हो रही है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, इसे आप लोग याद रख सकते हैं। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, बी ऑप्शन लगाओगे, ठीक।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छिहत्तर, क्या कह रहा है इनका कहना है कि इस्पात स्लैग निम्नलिखित में से किसके लिए सामग्री हो सकता है। पहला कह रहा है कि आधार सड़क के निर्माण के लिए, दूसरा कथन कह रहा है कृषि मृदा के उस सुधार के लिए, और तीसरा कह रहा है सीमेंट के उत्पादन के लिए। और नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर चुनना है। तो किसकी बात हो रही है? इस्पात स्लैग की बात हो रही है। तो बताइए, इसमें याद रखिए आपका तीनों के लिए हो सकता है, इसका उपयोग तीनों कामों के लिए हो सकता है, आधार सड़क के निर्माण के लिए भी, कृषि मृदा के सुधार के लिए और सीमेंट के उत्पादन के लिए भी। धान के खेतों में आप देखते होंगे धान की मिट्टी होती है ना जो, और वर्कों में आप देख सकते हैं इसका एक तरह से उपयोग कर सकते हैं। इससे क्या होगा, अनाज की उपज भी बढ़ेगी और सीमेंट के उत्पादन में भी हो सकता है, और जो सड़क देखते हैं ना इनके आधार के लिए भी हो सकता है इसका उपयोग। यानी कि इसमें आप डी ऑप्शन लगाएंगे, तीनों रहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सतहत्तर, निम्नलिखित में से कौन ऐसे सर्वाधिक संभाव संभावनीय स्थान है जहां कस्तूरी मृग अपने प्राकृतिक आवास में मिल सकता है? एक कह रहा है अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य, दूसरा कह रहा है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा कह सनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य और चार कह रहा है मानस राष्ट्रीय उद्यान। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य और गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि एक दो दोनों में कस्तूरी मृग। ये आप देखेंगे दुर्लभ लुप्त प्राय प्रजातियों जिसमें से आता है एक, और ये अस्कोट आपको वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। तो इसमें आपका ये ऑप्शन ठीक रहेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अठहत्तर, ग्रामीण सड़क निर्माण में पर्यावरणीय दीर्घोपयोगिता को सुनिश्चित करने अथवा कार्बन पदचिन्ह को घटाने के लिए निम्नलिखित में से किसके प्रयोग को अधिक प्राथमिकता दी जाती है? एक कह रहा है ताम स्लैग, दूसरा कह रहा है शीत मिश्रित एसफाल्ट प्रौद्योगिकी, तीसरा कह रहा है जियो टेक्सटाइल्स और चार कह रहा है उष्ण मिश्रित एसफाल्ट प्रौद्योगिकी और पांच कह रहा है पोर्टलैंड सीमेंट। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो इसमें क्या लगा होगा अठहत्तर में? तो इसमें आप देखेंगे कि एक तो आप बिल्कुल ठीक है, दूसरा भी ठीक रहेगा, तीसरा भी ठीक रहेगा, लेकिन चार और पाँच बिल्कुल गलत रहेगा, यानी कि ए ऑप्शन इसमें अभी आपका ठीक रहेगा। पाँच गलत इसलिए है क्योंकि आप देखेंगे पोर्टलैंड सीमेंट एक प्रमुख सी ओ टू उत्सर्जक भी है, कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर रहा हूँ। वहीं डामर आप देखेंगे मिश्रण के लिए जाता है, हॉट मिक्स डामर कच्ची तेल के उत्पाद डामर सीमेंट से बंधे लगभग पंचानवे परसेंट पत्थर रेत बजरी का एक तरह से मिला होता है, ठीक है, पोर्टलैंड सीमेंट। तो इसमें याद रखिए आपके तीनों रहेंगे, फर्स्ट तीनों, एक दो तीन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास उन्यासी, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या करना है? विचार करना है। इसमें पहला कथन आपसे क्या कह रहा है? कोयले की राख में आर्सेनिक, सीसा और पारद अंतर्विष्ट होते हैं। दूसरा कह रहा है कोयला संचालित विद्युत संयंत्र पर्यावरण में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड उत्सर्जित करते हैं। और तीन कह रहा है भारतीय कोयले में राख की अधिक मात्रा पाई जाती है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो याद रखिए तीनों कथन आपके बिल्कुल सही है, जो कथन कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, यानी कि डी ऑप्शन आपका इसमें भी ठीक रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अस्सी, क्या कह रहा है? खेती में बायोचार का क्या उपयोग है? पहला कथन कह रहा है कि बायोचार ऊर्ध्वाधर खेती में वृद्धि कर माध्यम के अंश के रूप में प्रयुक्त किया जा सकता है। दूसरा कह रहा है जब बायोचार वृद्धि दर वृद्धि कर माध्यम के अंश के रूप में प्रयुक्त किया जाता है तो वह नाइट्रोजन यौगिकीकारी सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को बढ़ावा देता है। और तीन कह रहा है जब बायोचार वृद्धि कर माध्यम के अंश के रूप में प्रयुक्त किया जाता है तब वह उस वृद्धि कर माध्यम की जल धारणा धारण क्षमता को अधिक लंबे समय तक बनाए रखने में सहायक होता है। तो इन तीनों कथनों को पढ़कर आपको सही कथन चुनना है। इनमें से क्या करना है? सही चुनना है। तो याद रखिए इसमें भी आप देखेंगे आपके तीनों कथन बिल्कुल सही बोल रहा है। खेती में बायोचर के उपयोग की तीनों आपके बिल्कुल सही होंगे, तीनों उपयोग हो सकते हैं। ये आप देखेंगे बायोचार चारकोल का एक स्थिर कार्बन युक्त रूप है जिसे मिट्टी पर लगाया जाता है, उसी की बात कर रहा हूँ। अन्यथा चारकोल के बारे में के रूप में भी इसे जानते हैं आप लोग।
और मिट्टी के स्वास्थ्य में वृद्धि यानी कि मिट्टी में सुधार करने के लिए एक पुरानी पद्धति भी रही है। चलिए तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगा देना, ठीक है, तीनों आपके बिल्कुल ठीक रहेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यासी, यदि किसी पौधे की विशिष्ट जाति को वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची छः में रखा गया है तो इसका क्या तात्पर्य है, इसका क्या मतलब है, बताइए कुछ, इसका क्या तात्पर्य है। ए ऑप्शन इसमें आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है ए कह रहा है कि उस पौधे की खेती करने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता, उस पौधे की खेती करने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता है। और भी कह रहा है ऐसे पौधों की खेती किसी भी परिस्थिति में नहीं हो सकती है। और सी क्या कह रहा है इसमें, सी आपसे कह रहा है, सी कह रहा है कि यह एक अनुवांशिकता रूपांतरित फसली पौधा है। और डी कह रहा है ऐसा पौधा आक्रामक होता है और पारितंत्र के लिए हानिकारक होता है। तो याद रखिए ए ऑप्शन सही रहेगा, उस पौधे की खेती करने के लिए लाइसेंस की आवश्यकता होती है, यानी कि परमिट की बात हो रही है, समझ रहे हैं आप लोग। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन ठीक रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयासी, प्राचीन भारतीय गुप्त राजवंश के समय के संदर्भ में नगर घं नगर घंटाशाला कदूरा तथा चोल किस लिए विख्यात थे? ए ऑप्शन कह रहा है इसमें आपसे, ए कह रहा है विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह के लिए, बी कह रहा है शक्तिशाली राज्य की राजधानियों के लिए, और सी कह रहा है उत्कृष्ट प्रस्तर कला और स्थापत्य से संबंधित स्थान के लिए, और डी कह रहा है बौद्ध धर्म के महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल के लिए। तो याद थे ये थे विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह के लिए काफ़ी प्रसिद्ध थे, ठीक है। तो इसमें भी आप देखेंगे ये ऑप्शन आपका ठीक रहेगा, ए ऑप्शन कैसा रहेगा, ठीक रहेगा, फिर आप चाहें वैसा भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरासी, कृषि में शून्य जुताई के क्या लाभ हैं? आपने देखा है कि पिछले सालों में भी एक क्वेश्चन सिर्फ शून्य जुताई से आया हुआ था। तो इसमें एक कथन, पहला कथन कह रहा है कि पिछली फसलों के अवशेषों को जलाए बिना गेहूं की बुआई संभव। दूसरा कह रहा है चावल की नई पौध की नर्सरी बनाए बिना धान के बीजों को का नम मृदा में सीधे रोपण करना। और तीन, तीसरा कह रहा है मृदा में कार्बन पृथक्करण संभव। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है जीरो कृषि के बारे में। तो याद रखिए इसमें तीनों आपकी बिल्कुल सही है।
जीरो टीलेज भी कहते हैं, जिसमें आप क्या करते हैं कि फसल के बीज को बिना पूर्व भूमि की तैयारी के सीधे बोया जाता है और उसमें जो पिछली फसल रहती है उसके ठूंठ भी आपको देखने को मिल जाएंगे। वह समझ रहे हैं? तो इसमें आप तीनों देखेंगे, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरासी, भारत की जैव ईंधन की राष्ट्रीय नीति के अनुसार जैव ईंधन के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से किनका उपयोग कच्चे माल के रूप में हो सकता है? कसावा, क्षतिग्रस्त गेहूं के दाने, तीसरा कह रहा है मूंगफली के बीज, कुल्थी, सड़ा आलू, चुकंदर। किस किस के हो सकते हैं बताइए कुछ। तो इसमें आप देखेंगे कि एक का हो सकता है, कसावा का हो सकता है, क्षतिग्रस्त गेहूं का भी हो सकता है, मूंगफली के दाने का नहीं, कुल्थी का भी नहीं, लेकिन सड़ा आलू का भी हो सकता है, चुकंदर का भी हो सकता है। बायो एथेनॉल के बारे में सुने हो, जिसमें आप देखते हैं बायोमास से उत्पादित एथेनॉल जैसे चीनी युक्त सामग्री जैसे गन्ना, चुकंदर, मीठा शरबत, समझ रहे हैं इनसे जैसे, और स्टार्च युक्त सामग्री जैसे मकई, कसावा, सड़े हुए आलू, शैवाल और सेल्यूलोसिक सामग्री जैसे खोई, लकड़ी का कचरा, कृषि वन की अवशेष, अन्य नवीकरणीय संसाधन जैसे औद्योगिक अवशिष्ट, बायोडीजल। बायोडीजल में आप देखते होंगे गैर खाद्य वनस्पति तेल, एसिड तेल। तो इसमें आप देखेंगे ए ऑप्शन ठीक रहेगा आपका। क्या रहेगा? ए ऑप्शन ठीक रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचासी, क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन कार्बन के सामाजिक मूल्य पद का सर्वोत्तम रूप से वर्णन करता है? आर्थिक मूल्य के रूप में यह निम्नलिखित में से किसका माप है? ए कह रहा है प्रदत्त वर्ष में एक टन सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन से होने वाले दीर्घकालीन क्षति। बी कह रहा है किसी देश की जीवाश्म ईंधनों की आवश्यकता जिन्हें जलाकर देश अपने नागरिकों की वस्तुएं और सेवाएं प्रदान करता। तीसरा कह रहा है कि सी कह रहा है किसी जलवायु शरणार्थी द्वारा किए गए किए इसी नए स्थान के प्रति अनुकूलित होने हेतु किए गए प्रयास। और डी कह रहा है पृथ्वी ग्रह पर किसी व्यक्ति विशेष द्वारा अंशदत्त कार्बन पद चिन्ह। तो इसमें क्या करोगे आप लोग? तो इसमें आप लोगों को पढ़ने के बाद एक समझ में आ जाएगा कि ये कथन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा।
कार्बन की सामाजिक लागत, इसे आप लोग S C S C C भी कहते हैं। किसी भी समय एक अतिरिक्त ton green house gas carbon dioxide के समकक्ष के उत्सर्जन से होने वाले प्रभावों को सीमांत लागत, जिसमें पर्यावरण और मानव स्वास्थ्य पर गैर बाजार प्रभावों को शामिल किया जाता है। ए ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें। जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए इस तरह की रणनीति बनाई जा रही है। देख रहे हैं, जलवायु परिवर्तन हो एक तरह से आतंक की तरह है। आप देखिए कि इनडायरेक्ट या डायरेक्ट पूरी दुनिया आतंक से परेशान है, आतंकवादियों की बात कर रहा हूँ। उसी तरह आप देखिए कि कोई भी देश कहे, कुछ भी कहे, लेकिन जलवायु अगर बिगड़ती है, पर्यावरण से हम लोग हस्तक्षेप करते हैं, तो इसका नुकसान पूरी दुनिया को उठाना पड़ता है और इसे बचाने के लिए कदम पूरी दुनिया को ही उठाने पड़ेंगे। अगला क्वेश्चन है छियासी, भारत में दालों के उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। एक कह रहा है कि उदड़ उड़द की, यानी कि उड़दा भी इसे कह देते हैं आप लोग, उड़द की खेती खरीफ और रबी दोनों फसलों में की जा सकती है। दूसरा कह रहा है कुल दाल उत्पादन का लगभग आधा भाग केवल मूंग का होता है। और तीसरा कह रहा है पिछले तीन दशकों में जहां खरीफ दालों का उत्पादन बढ़ा है, वहीं रबी दालों का उत्पादन घटा है। इन तीनों कथनों को पढ़कर आपको सही उत्तर चुनना है, सही सही कथन इनमें से चुनना है। तो याद रखिए इसमें ये ऑप्शन ठीक रहेगा, दूसरा गलत रहेगा और तीसरा भी गलत रहेगा। दूसरा और तीसरा कैसा रहेगा? बिल्कुल गलत रहेगा। उड़द की खेती खरीफ और रबी दोनों फसलों में की जा सकती है। दालें वैसे आप देखें तीनों मौसम में होती, खरीफ हो रबी हो जायद में उगाई जा सकती हैं, कोई नई बात नहीं है। चना सबसे प्रमुख दाल है, लेकिन कुल उत्पादन में लगभग चालीस परसेंट की हिस्सेदारी है इसकी। और इसके बाद तुअर अरहर आप देखेंगे पंद्रह से पच्चीस परसेंट की हिस्सेदारी। उधर और काली मटफे और मूंग की बात करें तो इसकी आठ से दस परसेंट तक आपको हिस्सेदारी देखने को मिलेगी, ठीक है। और तीसरे में आप देखेंगे रिवर्स एक तरह से देखने को मिलेगी कि पिछले तीन वर्षों में जहां खरीफ दालों का उत्पादन घड़ा घटा है ना कि बढ़ा, वहीं रबी दालों का आप देखेंगे उत्पादन बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। चलिए इसमें क्या लगाओगे, केवल एक कथन सही था, यानी कि ए ऑप्शन ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्तासी, यह फसल उपोष्ण प्रकृति की है और उसके लिए कठोर पाला हानिकारक है। विकास के लिए उसे कम से कम 210 पाला रहित दिवसों और 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता पड़ती है। हल्की सुअप्रवाहित मृदा जिसमें नमी धारण करने की क्षमता है और उसकी खेती के लिए आदर्श रूप से अनुकूल है, यह फसल निम्नलिखित में से कौन सी है? ये सभी किस फसल के लिए आदर्श दशाएं बताई गई हैं? कपास के लिए, जूट के लिए, गन्ना के लिए, चाय के लिए। तो आप देखिए कपास के बारे में कहा जा रहा है, पूरी कहानी कपास के लिए बताई जा रही है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अट्ठासी, सौर जल पंपों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला कथन कह रहा है कि सौर ऊर्जा का प्रयोग पृष्ठीय पंपों को चलाने के लिए हो सकता है और निमज्जनी पंपों के लिए नहीं हो। दूसरा कह रहा है सौर ऊर्जा का प्रयोग अपकेंद्रीय पंपों को चलाने के लिए हो सकता है और पिस्टन वाले बालों के लिए नहीं। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? इन दोनों कथनों को पहले अच्छे से पढ़िए आप लोग, फिर आप बताइए कि कौन सही है। तो इसमें आप देखेंगे, वैसे पढ़ने के बाद आपको मालूम चलेगा कि दोनों गलत हैं इसमें, यानी कि डी ऑप्शन। उनका उपयोग सभी को चलाने के लिए किया जा सकता है। किसका? सौर पंपों के संदर्भ में, यानी कि सौर ऊर्जा की बात हो रही है। इसके उपयोग किए जाने वाले सौर ऊर्जा पंपों में सबसे आम पंप यांत्रिकी केंद्र पसार pump, multi stage pump, bore bore hole pump, पेंचदार पंप, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें ना तो एक सही था, नहीं ही दो ही सही था, यानी कि डी ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नवासी, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत में गन्ने की खेती में वर्तमान प्रवृत्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आप लोग गन्ने की खेती आप लोग देखते हैं ना, और इसकी सबसे ज़्यादा आप लोग देखेंगे ये उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है, जब बड चिप सेंटलिंग को नर्सरी में उगाकर मुख्य कृषि भूमि में प्रतिरोपित किया जाता है तब बीज सामग्री में बड़ी बचत होती है। दूसरा कह रहा है जब सेट्स का सीधे रोपण किया जाता है तब एक कलिका सेट्स का अंकुरण प्रतिशत कल कई कलिका सेट्स की तुलना में बेहतर होता है। और तीसरा कह रहा है कि खराब मौसम की मौसम की दशा में यदि सेट्स का सीधे रोपण होता है तब एक कलिका सेट का जीवित बचना बड़े सेट्स की तुलना में बेहतर होता है। और चार इसमें कह रहा है कि गन्ने की खेती ऊतक संवर्धन से तैयार की गई सेटलिंग से की जा सकती है। और इन चारों कथनों को पढ़ने के बाद आपको इनमें से सही कथन बताना है भारत में गन्ने की खेती से, से जुड़े हुए। तो इसमें आप देखें वैसे तो क्या क्या रहेगा, एक तो आपका पहला कथन बिल्कुल ठीक है, दूसरा गलत है, तीसरा गलत है और एक आपका चार कथन ठीक है। अब आप कहेंगे कि दूसरा और तीसरा गलत क्यों है? वैसे आप देखेंगे गन्ने की बुआई आपके क्षेत्र में पारंपरिक विधि से होती है और प्रति हेक्टेयर में सात से आठ टन गन्ने बीज की आवश्यकता होती है, और उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश वाले जानते भी होंगे इसे।
जब सेट्स का सीधे रोपण किया जाता है तब एक कलिका सेट का अंकुरण प्रतिशत कई कलिका सेट की तुलना में बेहतर नहीं होता है। खराब और तीसरे में देखेंगे खराब मौसम की दशा में यदि सेट का सीधे रोपण होता है तब एक कलिका सेट का जीवित बचना बड़े सेट की तुलना में बेहतर नहीं माना हो जाता है। इसलिए आपके दोनों कथन बिल्कुल गलत रहेंगे। एक और तीन, एक और चार बिल्कुल ठीक रहेगा आपका। गन्ने की बात हो रही है, जिससे आप देखते हैं चीनी बनती है, आप जूस भी पीते हैं और क्या क्या करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नब्बे, क्या कह रहे हैं? ये कह रहा है कि भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से किन पद्धतियों को पारितंत्र अनुकूली कृषि माना जाता है? तो इसमें पहला कह रहा है कि फसल विविधि विविध रोपण, दूसरा कह रहा है सिम अधिक, और तीसरा कह रहा है टेंसियोमीटर का प्रयोग, और चार कह रहा है ऊर्ध्वाधर कृषि। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो याद रखिए इसमें चारों हैं आपके। कृषि फसल, कृषि की बात हो रही है, समझ रहे हैं? डी ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें। आप देखिए कृषि से भी कई क्वेश्चंस पूछ लेता है, और इसीलिए कहता हूँ कि किसान है आपको, आप और बेहतर पढ़ सकते हैं आप लोग, क्योंकि जुड़े रहते हैं उससे और बेहतर आंसर भी दे पाते हैं उसके। चलिए अब लोग हम लोग चलते हैं किसकी, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यावन में, कृषि में फर्टिगेशन के क्या लाभ हैं? कृषि में फर्टिगेशन के क्या लाभ हैं बताइए। फर्टिगेशन के क्या लाभ हैं बताओगे कुर्सी। पहला कह रहा है इसमें, पहला कथन कह रहा है कि सिंचाई जल की क्षारीयता का नियंत्रण संभव, दूसरा कह रहा है रॉक फॉस्फेट और सभी अन्य फॉस्फेटिक उर्वरकों का सफलता के साथ अनुप्रयोग संभव, तीसरा कह रहा है कि पौधों के लिए पोषक बढ़ी हुई मात्रा में सुलभ किए जा सकते हैं, और चार कह रहा है रासायनिक पोषकों के निक्षालन में कमी संभव। और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो इसमें आप देखेंगे वैसे तो पहला ठीक रहेगा, दूसरा भी, दूसरा कहाँ से ठीक रहेगा, पहला, पहला ठीक है, हाँ, दूसरा गलत है, तीसरा ठीक है और चार भी ठीक है। अब आप कहेंगे दूसरा गलत क्यों है, तो आपको बता दूं कि देखिए दूसरे यूरिया पोटास अत्यधिक पानी में घुलनशील उर्वरक फर्टिगेशन के माध्यम से लगाने के लिए उपलब्ध होते हैं। वास्तव में यूरिया हो सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली में इंजेक्शन के लिए उपयुक्त होते हैं, क्योंकि ये अत्यधिक घुलनशील होते हैं।
लेकिन रॉक फॉस्फेट की बात करें तो ये घुलनशील नहीं होते हैं, ठीक है, रॉक फॉस्फेट, और इसलिए अनुपयुक्त हैं। तो इसमें वैसे आप देखें तो क्या रहेगा, ऑप्शन क्या लगाओगे, एक तीन चार सही था, यानी कि टी ऑप्शन ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बानवे, निम्नलिखित खनिजों पर आपको विचार करना है। बेंटोनाइट, क्रोमाइट, कायनाइट, सिलीमेनाइट। भारत में उपयुक्त में से कौन से आधिकारिक रूप से नामित प्रमुख खनिज हैं, बताइए इसमें। तो इसमें आप वैसे देखें तो क्रोमाइट भी है, कायनाइट भी है, सेलिमेनाइट भी है, लेकिन बेंटोनाइट नहीं है, यानी कि दो तीन चार, दो तीन चार, यानी कि डी ऑप्शन ठीक रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरानवे, क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि महासागर औसत तापमान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है। ये कह रहा है ओशियन मीन टेम्परेचर को 26 डिग्री सेल्सियस यानी कि सेंटीग्रेड समताप रेखा की गहराई तक मापा जाता है, जो जनवरी और मार्च में हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम में एक सौ उनतीस मीटर पर होती है। और दूसरा कह रहा है ओ एम टी जो जनवरी मार्च में एकत्रित किया जाता है और उसे यह निर्धारित करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है कि मानसून में वर्षा की मात्रा एक निश्चित दीर्घकालीन औसत वर्षा से कम होगी या अधिक। और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके इन दोनों में से आपको सही बताना है। तो आप देखें अगर, तो इसमें आपका पहला कथन गलत है, दूसरा ठीक रहेगा। पहला गलत लेकिन दूसरा ठीक रहेगा। देखिए इसमें एक से पचास से सौ मीटर के बीच आपको देखेंगे देखने को मिलेगी, ना कि एक सौ उनतीस, इसलिए आप देखिए एक गलत है आपका, दूसरा आपका ठीक रहेगा, दूसरा ठीक रहेगा तो बी ऑप्शन लगा दोगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, और इसी विधियों से तो आप देखते हैं कि जो मौसम वैज्ञानिक होते हैं वो बता देते हैं कि इस साल वर्षा कम होगी या ज़्यादा होगी। अगला क्वेश्चन है भारत में चौरानवे, भारत में रासायनिक उर्वरकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कह रहा है वर्तमान में रासायनिक उर्वरकों का खुदरा मूल्य बाजार संचालित है और यह सरकार द्वारा नियंत्रित नहीं है। दूसरा कह रहा है अमोनिया जो यूरिया बनाने में काम आता है वह प्राकृतिक गैस से उत्पन्न होता है। और तीसरा कह रहा है कि सल्फर जो फॉस्फोरिक अम्ल उर्वरक के लिए कच्चा माल है वह तेल शोधन कारखानों का उप उत्पाद है। और तीसरा कह रहा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है, तो बताइए कुछ। चौरानवे में क्या लगाओगे, कुछ लगा पाओगे? तो इसमें आप देखेंगे तो पहला कथन गलत बता रहा है। पहला कथन क्या रहेगा, गलत रहेगा, दूसरा आपका ठीक है, तीसरा आपका ठीक है, क्योंकि पूरे देश में समान अधिक अधिकतम खुदरा मूल्य पर यूरिया की उपलब्धता को सुविधाजनक बनाने के लिए केंद्र सरकार परिवहन की लागत के लिए यूरिया निर्माण इकाइयों को सब्सिडी भी देती है और साथ ही सरकार कृषि उद्योगों के उद्देश्यों के लिए उचित मूल्यों पर उर्वरकों की उपलब्धता के लिए उन्हें सब्सिडी भी देता है, सहायता भी देता है, समझ रहे हैं। तो इसमें आप देखेंगे दो और तीन तो ठीक है, आपका पहला गलत था, तो इसमें आपका बी ऑप्शन ठीक रहेगा। आपको लास्ट में बताता हूँ कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि आज अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस देखने को मिले। भारत में पंचानवे क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, भारत में मरु राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें पहला कथन क्या, पहला क्या कह रहा है, यह दो जिलों में विस्तृत है, और दूसरा कह रहा है उद्यान के अंदर कोई मानव वास स्थल नहीं है। तीन कह रहा है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की प्राकृतिक आवासों में से एक है, और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आपको सही उत्तर चुनना है। तो आपको बता दूं कि इसमें पहला कथन बिल्कुल गलत है, दूसरा ठीक है और तीसरा भी ठीक है, क्योंकि ये भारतीय राज्य राजस्थान के जैसलमेर और बाड़मेर जिले में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, बाड़मेर, माफ करिएगा यहाँ कभी-कभी व्याख्या में तो सही बता दी थी, लेकिन वैसे आपको ऑप्शन गलत बता रहे थे। यह दो जिलों में विस्तृत है, कहाँ कहाँ? तो एक तो आप देखेंगे ये जैसलमेर में आपको देखने को मिलेगा और बाड़मेर ये राजस्थान के ज़िले हैं। ठीक है, तो इसलिए आप देखेंगे ये बिल्कुल सही है। और उद्यान के अंदर कोई मानववास स्थल नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है, राष्ट्र एक राष्ट्रीय उद्यान में मानव निवास हो सकता है। ठीक है, इसलिए आप देखेंगे दूसरा गलत है। और यह है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की प्राकृतिक आवासों में से एक है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि एक और तीन कथन बिल्कुल सही है, यानी कि सी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा, एक और तीन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है छियानवे, सियाचिन हिमनद कहाँ स्थित है? तो ये आप अक्साई चीन के पूर्व में, लेह के पूर्व में, गिलगिट के उत्तर पूर्व में, नुब्रा घाटी के उत्तर में। तो आप देखेंगे नुब्रा घाटी के उत्तर में है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सत्तानवे क्या कह रहा है, भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युगों पर आपको विचार करना है। ये तो आपके प्रसिद्ध स्थल हो गए और ये वर्तमान राज्य हो गए। भीलसा मध्य प्रदेश, द्वार समुद्र महाराष्ट्र, गिरिनगर गुजरात, स्थानेश्वर उत्तर प्रदेश। इनमें कौन सही सम्मिलित हैं? ये स्थल कहाँ कहाँ स्थित हैं बताइए कुछ। तो इसमें आप देखें अगर तो भेलसा आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा, लेकिन द्वार समुद्र आपको महाराष्ट्र में देखने को नहीं मिलेगा, और गिरिनगर गुजरात में देखने को मिलेगा, स्थानेश्वर उत्तर प्रदेश में नहीं देखने को मिलेंगे। फिर आप कहोगे कि आखिर हैं क्या? तो भेलसा वैसे आपको बता दूं कि टॉप मध्य प्रदेश में एक साइट है। और द्वार समुद्र की बात करें तो ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। और हौसाल की आपने देखा होगा ये शाही राजधानी भी रहा है। और तीसरा भी ठीक है, गिरिनगर आपका गुजरात में देखने को मिलेगा, लेकिन स्थानेश्वर आप देखेंगे कहाँ है, ये महादेव मंदिर भी है, ठीक है। और आपने देखा होगा यहीं पर पांडवों ने भगवान शिव से प्रार्थना भी की हुई थी, तो ये आपको हरियाणा में देखने को मिलेगा, ना कि उत्तर प्रदेश में, ठीक है। और इसमें क्या लगाओगे, ए ऑप्शन ठीक था, एक और तीन तो पहले से ही मिलाया हुआ था और दो और तीन हम लोगों ने मिला दिया। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आप लोग क्या कीजिए, विचार कीजिए। केंद्रीय भूमि जल प्राधिकरण ने भारत के 36% जिलों को अति शोषित अथवा संकटपूर्ण वर्गीकृत किया हुआ है। और दूसरा कह रहा है कि केंद्रीय भूमि जल प्राधिकरण का निर्माण पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत हुआ है। और तीसरा कह रहा है विश्व में भूजल सिंचाई के अंतर्गत सबसे अधिक क्षेत्र भारत में है। और इन तीनों कथनों को पढ़ने के बाद आपको सही कथन इनमें से चुनना है। क्या करना है, सही कथन चुनना है। तो इसमें आप लोग अगर देखें तो इसमें पहला आपका गलत है, दूसरा ठीक है और तीसरा भी ठीक है। अब आप कहोगे कि पहला गलत क्यों है, तो आपको बता दूं कि लगभग आप देखें कि 29% ऐसे जिले आपको देखने को मिलेंगे, ना कि 36%। जहां आप देखें कि अतिशोषित या संकटपूर्ण वर्गीकृत किया हुआ है, कितना, 29% के लगभग आपको, ठीक है। और दो और तीन बिल्कुल सही है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की धारा 3(3 के तहत गठित किया गया था ये आपका केंद्रीय भूजल प्राधिकरण, ठीक है। भारत आप देखें तो दुनिया की सबसे बड़ी भूजल, एक तरह से आप देख सकते हैं, भूजल सिंचाई के अंतर्गत सबसे अधिक क्षेत्र भारत में आता है। उसके बाद चीन चले जाइए, यूएसए आप देखेंगे तीसरे नंबर पर है। दो और तीन इसमें ठीक था, यानी कि आपका क्या रहेगा, कुछ बता पाओगे? बी ऑप्शन ठीक रहेगा इसमें, ठीक है, दो और तीन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने निन्यानवे, नाइन्टी नाइन। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए आप।
और इसमें पहला कथन आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है पहला? पहला कह रहा है कि जेट जेट प्रवाह केवल उत्तरी गोलार्ध में होते हैं। और दूसरा कह रहा है केवल कुछ चक्रवात ही केंद्र में वाताक्षी उत्पन्न करते हैं। और तीसरा कह रहा है चक्रवात की वाताक्षी के अंदर का तापमान आसपास के तापमान से लगभग 10 डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है। और उपयुक्त कथनों में से आपको सही कथन चुनना है। क्या करना है? सही कथन का चुनाव करना है। तो आप देखिए इसमें पहला कथन बिल्कुल गलत है, दूसरा ठीक है और तीसरा गलत है, क्योंकि आप देखेंगे ये वे दोनों गोलार्ध में आपको देखने को मिलेंगे, दोनों गोलार्ध के ऊपरी वायुमंडल में आपको ये देखने को मिलेंगे, ना कि उत्तरी गोलार्ध में, इसलिए आप देख रहे हैं पहला गलत है। और तीसरा इसलिए गलत है कि क्योंकि उष्णकटिबंधीय चक्रवात के लिए गर्म और ठंडा नहीं है, गर्म है ठंडा नहीं है, गर्म मान गर्म गर्म तापमान ही तूफान को चलाता है एक तरह से, समझ रहे हैं। तो इसमें केवल आपका दूसरा सही था, यानी कि सी ऑप्शन आपका ठीक रहेगा। इसमें क्या रहेगा? सी। अंतिम क्वेश्चन और सौवा क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित बाघ आरक्षित क्षेत्रों में क्रांतिक बाघ आवास के अंतर्गत सबसे बड़ा क्षेत्र किसके पास है? बताइए इसके बारे में कुछ। पहला ए कह रहा है कार्बेट, बी कह रहा है रणथंभौर, और सी कह रहा है नागार्जुन सागर श्रीशैलम, और डी कह रहा है सुंदरवन। तो आप देखेंगे ये इसमें क्या होगा? इसमें होगा नागार्जुन सागर श्रीशैलम, ये आंध्र प्रदेश में आप देखने को मिलेगा आपको, ठीक है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में। पहले तेलंगाना आपका आंध्र प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था, फिर आपने देखा है 2014 में नया राज्य बनाया गया था तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से अलग करके। इसमें आपका सी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। अब बात आती है कि आखिर कितने क्वेश्चंस कहाँ से पूछे गए, किस सब्जेक्ट से कितने आए हुए हैं। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं, बता देता हूँ संविधान की, यानी कि पॉलिटी की। तो आप देखेंगे चौदह पंद्रह परसेंट लगभग आप देखेंगे चौदह पंद्रह क्वेश्चंस आपको पॉलिटी से देखने को मिलेंगे। आज के पेपर की बात कर रहा हूँ। वहीं अगर हम लोग इकोनॉमी की बात करें तो आप देखेंगे अर्थव्यवस्था की, तो इससे भी आप देखेंगे तेरह चौदह क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करेंगे आप लोग, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की, तो आप नौ दस क्वेश्चन इससे देखने को मिलेंगे लगभग। अगर हम लोग इतिहास और इतिहास उसी में हम लोग आर्ट एंड कल्चर, भारतीय जो आपका संस्कृति देखते हैं ना आप लोग, उसी की बात करें तो इसमें आप देखेंगे हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर से उन्नीस, अठारह उन्नीस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। भूगोल से अगर हम लोग बात करें, जियोग्राफी से, तो आप देखेंगे तेरह, बारह तेरह क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। पर्यावरण अगर हम लोग बात करें तो इससे आप लोग ग्यारह क्वेश्चंस के दस ग्यारह क्वेश्चंस देख सकते हैं। और वहीं अगर करंट की बात करें, करंट अफेयर्स, जिसके लिए आपसे बार बार कहा जाता है कि कम से कम एक न्यूज़पेपर आप लोग पढ़ते रहिए, तो उन्नीस क्वेश्चन, अठारह उन्नीस क्वेश्चंस आपको करंट से भी देखने को मिल जाएंगे इसमें। अगर आप लोग जोड़े होंगे, आप लोग एक एक क्वेश्चंस को पढ़े होंगे, तब आप लोग बेहतर बता भी पाएंगे। तो अभी तक देखिए दो हज़ार बीस तक हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। अब आगे जैसे ही पेपर होंगे हम लोग उन्हें भी आपका कवर करवाते रहेंगे, ठीक है।